Hello everyone, my name is Sitendra Chaudhary and welcome to all of you to this session जहां पे Disaster Management के रिगार्डिंग हम सारी की सारी क्वेरीज को आपकी हैंडल करने वाले हैं, चाहे वो इसके syllabus के बारे में हो, सोर्सेज के बारे में हो, कौन कौन सी डायमेंशन आपको कवर करनी है, यूपीएससी के प्रीवियस ईयर पेपर्स में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, क्या यहाँ पे ट्रेंड है, कहाँ कहाँ से हम इसको पढ़ सकते हैं, किस तरह के आंसर हमको लिखने चाहिए। तो सारी की सारी क्वेरीज मैं आपकी यहाँ पे हैंडल करने वाला हूं about disaster and Disaster Management. तो इस सेशन को आप पूरा देखिए, क्योंकि पूरा सेशन देखोगे ना तभी आपका बेनिफिट होता है। दो मिनट का पांच मिनट का सेशन देखने में आपका टाइम भी वेस्टेज होता है और आपका कोई बेनिफिट भी नहीं मिलने वाला है। तो एंड तक इस सेशन में बने रहिए, क्योंकि सारी क्वेरी हम यहाँ पे आपकी हैंडल करने वाले हैं। तो चलिए ज्यादा डिले नहीं करते हैं, सीधा काम की बात करते हैं। देखिए, जब Disaster Management की हम लोग बात करते हैं ना, तो ये आपका मेंस का पार्ट है। प्रीलिम्स में Disaster Management आपके syllabus का पार्ट नहीं है। अगर प्रीलिम्स में डिजास्टर के रिगार्डिंग बाई चांस अगर कोई क्वेश्चन पूछा भी जाता है तो वो ज्योग्राफी की पर्सपेक्टिव से पूछा जाता है, Disaster Management के पर्सपेक्टिव से नहीं पूछा जाता। एक बात आपको यहां पे ध्यान रखनी है, Disaster Management आपके जीएस पेपर थ्री में, मतलब आपके मेंस का पार्ट है। Are you getting this point? ये थोड़ा आपको ध्यान रखना है। अब Disaster Management के अंदर क्या-क्या चीजें हमको कवर करनी है, कहां से पढ़ना है, वो हम इस वीडियो में पूरा कवर करने वाले हैं। लेकिन एक बार थोड़ा सा ट्रेंड देख लेते हैं। देखिए, एक सिंपल सी एक चार वर्ड में यूपीएससी ने आपको Disaster Management के बारे में बता दिया है कि भैया क्या करना है, डिजास्टर एंड Disaster Management. अब ये दोनों अलग चीजें हैं, डिजास्टर अलग है, Disaster Management अलग है। मतलब जैसे साइक्लोन आया, साइक्लोन इज ए डिजास्टर, उसका कारण क्या है, क्यों आता है, कौन सी कंडीशंस जो है उसके लिए आपको चाहिए, कौन से रीजन में ज्यादा आता है, दुनिया के कहां कहां पे जो है ट्रॉपिकल डिजास्टर्स आते हैं, राइट, साइक्लोन्स आते हैं, वो आपका ज्योग्राफी का पार्ट है डिजास्टर। उस एक बार डिजास्टर जब आ जाता है, <clears throat> डिजास्टर से पहले कौन कौन से मिटिगेशन के स्टेप हम लोग ले सकते हैं, डिजास्टर आने के बाद किस तरह से हम लोग रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, वो आपके Disaster Management का पार्ट है। तो दो बेसिकली इसको हम लोग इस तरह से ब्रेक डाउन कर सकते हैं, एक ज्योग्राफी वाला पार्ट होता है और एक आपका मैनेजमेंट वाला पार्ट होता है। तो ज्योग्राफी वाला पार्ट तो ज्योग्राफी में पढ़ते ही हो, वो आपका बेसिक आपकी जो एनसीईआरटी होती है या जो क्लास स्टडी करते हो, जो भी आपका जो ज्योग्राफी के सोर्सेज हैं, वहां से आप इसका डिजास्टर वाला पार्ट कवर करते हो, चाहे वो फ्लड हो, सुनामी हो, साइक्लोन्स हो, है ना, हीट वेव्स हो, वो आपका ज्योग्राफी का एक बिल्कुल स्टैटिक पार्ट हो जाता है। दूसरा आपका जो Disaster Management वाला पार्ट हम यहाँ पे कवर करेंगे। लेकिन एक बार देख लेते हैं कि यूपीएससी का क्या ट्रेंड है, कितना टाइम इसको डिवोट करना चाहिए Disaster Management को। एक बार थोड़ा सा देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की मैंने यहाँ पे लिस्ट बनाई हुई है आपके लिए, देख लेते हैं। तो 2020, अ, 2019, 18, 17 और 16, ये कुछ चार पांच साल के क्वेश्चंस हम लोगों ने लिए हैं। 2020 में आप देख सकते हो कि 25 मार्क्स का यहाँ पे क्वेश्चन पूछे गए हैं। 2019 की बात करें तो एक 150 वर्ड में सिर्फ 10 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है। उसके अलावा 2018 में एक क्वेश्चन पूछा गया है 250 वर्ड्स में, यानी कि 15 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है। 2017 में एक क्वेश्चन पूछा गया है 15 मार्क्स का, और 2016 में बेसिकली दो क्वेश्चन पूछे गए थे। <clears throat> तो ये 10 10 मार्कर के आपके जो है 20 मार्क्स यहाँ पे क्वेश्चन हो जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इसका जो वेटेज है आपके एग्जाम में ओवरऑल, तो 250 मार्क्स में इसका जो वेटेज है वो 10 या 15 नंबर का ही रहता है, ठीक है। तो बहुत ज्यादा इसका वेटेज नहीं है, क्योंकि इसका बहुत ज्यादा वेटेज नहीं है इसीलिए इसको बहुत ज्यादा टाइम भी हम लोग डिवोट नहीं करेंगे। मुझे लगता है Disaster Management के लिए आपका एक दिन काफी होता है। आप जब एक बार अपने नोट्स बना लेते हो ठीक ठाक से, तो एक दिन में आपका पूरा disaster man-, Disaster Management cover हो जाता है। अगर आप इसके क्वेश्चंस को पढ़ोगे ना तो आपका आइडिया लग जाएगा कि हाँ ये बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चंस नहीं होते हैं, सिंपल से क्वेश्चन होते हैं। कुछ कुछ चीजों को आपको ध्यान देना पड़ेगा कि आपके आंसर के अंदर क्या-क्या चीजें होनी चाहिए according to the demand of the question, और आपने वो आपने नोट्स किस तरह से बनाने हैं उसके बारे में थोड़ा सा हम लोग बात करेंगे। तो <clears throat> क्योंकि बहुत ज्यादा नंबर के क्वेश्चंस आते नहीं, हार्डली एक क्वेश्चन आता है, किसी किसी साल जो है दो क्वेश्चन आ सकते हैं, बट इसलिए इसको हम लोग ज्यादा टाइम डिवोट नहीं करेंगे बेसिकली। तो एक थोड़ा सा यहाँ पे ये चीज होगी। अब बात यह है कि डिजास्टर हम लोगों को कौन-कौन से पढ़ने हैं। बेसिकली आपका जो Disaster Management एक्ट है या जो Disaster Management गाइडलाइंस हैं हमारे पास, उन गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग हम जो बेसिकली 10 डिजास्टर्स को पढ़ते हैं। देयर आर बेसिकली 10 डिजास्टर्स, और इन 10 डिजास्टर्स को आप अच्छे से कवर करना है, ठीक है। Droughts, floods, cyclones, tsunami, landslide, earthquake, forest fire, mining related disasters, ये आपका आ जाता है स्टैम्पीड, और ये आपका आ जाता है हीट वेव। तो आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा होगा तो मैं इसको थोड़ा सा कैमरा को, अ, साइड में कर देता हूँ, थोड़ा इसको छोटा कर देता हूँ, ठीक है। I think now you got the point. तो हीट वेव और स्टैम्पीड बेसिकली आपके पास 10 डिजास्टर होते हैं जिनके बारे में आपको पढ़ना है। Are you getting this point? इनके बारे में भी अगर आप पढ़ लोगे ना, that would actually be sufficient, और यहीं से क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। उसके अलावा फिर भी अगर आपको थोड़ा एक्स्ट्रा भी पढ़ना है तो आप जो है nuclear reaction, explosion, dam collapse, gas leakage, oil spill, extremism, communal carnage और साइक्लोन ब्रेकडाउन, बेसिकली ये मैन मेड डिजास्टर हैं, ठीक है। बेसिकली ये मैन मेड डिजास्टर है। यहाँ पे मोस्टली आपको जो है नेचुरल डिजास्टर देखने को मिलते हैं, जैसे स्टैम्पीड वगैरह होगा, ये आपका मैन मेड डिजास्टर यहाँ पे हो जाता है, अदरवाइज ये सब नेचुरल डिजास्टर हैं। तो ये बेसिकली 10 डिजास्टर्स हैं जिसके बारे में आपको यहाँ पे अपनी पूरी डायमेंशंस कवर करनी है। Are you getting this point? तो पहली बात आपको ये, अब इन 10 डिजास्टर्स के बारे में आपको क्या-क्या पढ़ना है, आपने जो नोट्स बनाने हैं वहाँ पे इन डिजास्टर के बारे में कौन-कौन से पॉइंट आपको लिखने हैं। तो ज्यादा नहीं, दो दो चार चार पॉइंट भी अगर आप लिख लोगे हर डिजास्टर के बारे में, 2 पॉइंट 4 पॉइंट भी अगर आप लिख लेते हो तब भी आपके अच्छे खासे नोट्स बन जाते हैं। और एक बार जब आपके नोट्स बन जाते हैं तो फिर आप उसको वहीं से करना, कहीं और से एक्स्ट्रा पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है। Disaster Management में बेसिकली करंट अफेयर का भी बहुत बड़ा स्कोप नहीं है। Are you getting this point? Scope in the sense कि Disaster Management के रिगार्डिंग जो आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है उस क्वेश्चन की इंस्पिरेशन हो सकता है उसने करंट अफेयर से लिया हो, लेकिन उस क्वेश्चन का जो कंटेंट होगा ना वो आपका स्टैटिक ही होता है। जैसे अर्बन फ्लडिंग पे जो है, जो है पहले क्वेश्चन पूछा गया है, सुनामी पे क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। देखिए अर्बन फ्लड के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है वो च-, 2016 में, क्योंकि 2015 में चेन्नई में वो फ्लड आया था, तो अर्बन फ्लडिंग अब दोबारा से वहां पे फ्लड आया हुआ है, है ना। तो आपका ये जो ड्राफ्ट एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट जो 2006 है, इसके अंदर रिसेंटली कुछ चेंजेस किए गए हैं सरकार के द्वारा, बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज किया गया था। हम लोगों ने बहुत अच्छे से उसकी हिंदू एनालिसिस भी की थी न्यूज़पेपर की, इंडियन एक्सप्रेस में भी बहुत अच्छे से कवर किया गया था। तो बेसिकली जो इंस्पिरेशन होती है ना Disaster Management के क्वेश्चंस की, वो आपकी करंट अफेयर से ही होती है, लेकिन उसका जो कंटेंट होता है ना, <clears throat> जो आपको लिखना है अपने आंसर में, वो आपका स्टैटिक ही होता है। तो ज्यादा से ज्यादा आपका करंट अफेयर कहां पे काम आएगा, इंट्रोडक्शन लिखने के काम आ सकता है। ऑल ओवर कंटेंट जो है आपका मोर और लेस वो स्टैटिक ही होता है, अनटिल अनलेस कोई बहुत बड़ी कोई ऐसी टेक्नोलॉजी, अ, जो है वो उसको डिस्कवर किया गया हो या उसको इंप्लीमेंट किया गया हो, जिसका स्कोप यहाँ पे काफी कम होता है। ऑलरेडी जो इन टेक्नोलॉजीज का हम लोग अडॉप्शन के लिए, रिस्पॉन्स के लिए यूज करते हैं, उसको हम लोग ऑलरेडी काफी समय से यूज कर रहे हैं। तो करंट अफेयर का स्कोप आपका इंटर, आपका इंट्रोडक्शन लिखने में हो सकता है, अदरवाइज कंटेंट आपका मोस्टली यहाँ पे स्टैटिक ही होता है। तो आपको जो नोट्स बनाने हैं इन डिजास्टर्स के रिगार्डिंग, वहां पे अपने नोट्स में आपको इन चीजों को कवर करना है जो आपके सामने स्लाइड में दी हुई है। पहला आपको ये पूछना है कि वो न्यूज में क्यों है, अगर वो करंट अफेयर का है तो क्यों है, ठीक है। जैसे अब फिर चेन्नई में फ्लड आ रहा है, केरला में कितना ज्यादा फ्लड आया, आसाम में जो है वो फ्लड आता रहता है ड्यूरिंग मानसून, राइट। अगर कहीं पे हीट वेव चल रही है तो वो हीट वेव का रिगार्डिंग अगर क्वेश्चंस हैं, अ, न्यूज़पेपर में अगर आ रहा है तो थोड़ा सा वो मेंशन कर सकते हो कि इंट्रोडक्शन लिखने में आपकी, आपकी हेल्प कर सकता है। If that topic is in news then you you need to cover that as well. उसके अलावा वो डिजास्टर होता क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा आपका ज्योग्राफी वाला पार्ट आ जाएगा, लेकिन आपका जो Disaster Management के नोट्स बनाने हैं ना, उसमें आपको ज्योग्राफी वाला पार्ट कवर नहीं करना है, क्योंकि वो ऑलरेडी आप ज्योग्राफी में फंडामेंटल कवर कर चुके हो। मतलब अगर साइक्लोन के बारे में अगर आप बना रहे हो, अ, Disaster Management के नोट्स, तो उसमें आपको ये कवर नहीं करना है डिजास्टर, अ, साइक्लोन क्या होता है, कंडीशंस क्या होती हैं, अलग-अलग जगह पे इसके नाम क्या-क्या होते हैं, रिसेंटली कौन से साइक्लोन्स आए हैं, डिज-, अ, साइक्लोन्स की नेमिंग कैसे करते हैं, वो ऑलरेडी आप ज्योग्राफी में पढ़ चुके हो। यहां पे आपको डिजास्टर, अ, साइक्लोन के जो डिजास्टर वाला पार्ट है वो आपको कवर करना है, ठीक है। तो वो थोड़ा आप यहाँ पे करोगे। उसके अलावा रीजंस क्या-क्या हैं, इन डिजास्टर के रीजंस क्या हैं, ये भी आपका ज्योग्राफी वाला बेसिकली पार्ट है। कुछ एक दो डायमेंशन आपको नहीं मिलती हैं तो आप देख सकते हो, जैसे चेन्नई में अभी फ्लड जो आया हुआ है तो आज भी, अ, न्यूज़पेपर में आर्टिकल आया है, <clears throat> कल भी न्यूज़पेपर में आर्टिकल आया था कि ये जो चेन्नई में फ्लड आ रहा है, Chennai being a smart city, स्मार्ट सिटी के होते हुए भी वहाँ पे फ्लड क्यों आ रहे हैं? बिकॉज वहाँ पे अर्बन जो प्लानिंग है वो बड़े खराब तरीके से की गई है, अनप्लान्ड प्लानिंग की गई है। वहाँ पे जो वाटर का फ्लो है वो ओशियंस की तरफ होना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं वो वाटर जो है वो बीच में रह जाता है। Construction of the shopping malls एक बहुत बड़ा रीजन बताया गया है न्यूज़पेपर वगैरह में। तो करंट के हिसाब से अगर कोई न्यूज़पेपर वगैरह में रीजंस कवर करता है then that would be sufficient for you. Otherwise इन जो साइक्लोन्स के बेसिक रीजंस हैं वो आपका ज्योग्राफी वाले पार्ट में कवर हो जाता है कि फ्लड क्यों आती हैं, है ना, क्या कौन कौन से रीजन में कौन कौन से रीजंस होते हैं। साइक्लोन का आपको बता सकता है वो, फॉरेस्ट फायर का जो कारण वाला रीजन है उसके पीछे कौन कौन से कारण होते हैं, है ना, वो चीजें यहाँ पे, यहाँ पे हो जाती हैं। ड्रोट, ड्रोट कितने टाइप के होते हैं, जैसे वो आपका सबका ज्योग्राफी वाला पार्ट हो जाता है, ठीक है, तो आप उसको यहाँ से कवर कर सकते हो। उसके अलावा जो साइक्लोन्स होते हैं इसके कंसिक्वेंसेस क्या क्या होते हैं ये आप अपने नोट्स में मेंशन कर सकते हो, है ना। और अलग अलग तरीके के कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं, यहाँ पे कई तरह डायमेंशन आप कवर कर सकते हो। एग्रीकल्चर के ऊपर क्या इंपैक्ट होता है, आपका जो इकोनॉमी के ऊपर क्या इंपैक्ट होता है, है ना, ओवरऑल वहाँ की जो टोपोग्राफी है, जो वहाँ की सोइल है उसके ऊपर वहाँ पे क्या इंपैक्ट होता है, सोसाइटी में क्या इंपैक्ट होता है, वीमेन के ऊपर क्या इंपैक्ट होता है, इसको भी अगर आप थोड़ा सा डायमेंशन को खोलोगे तो कुछ पॉइंट आपको वहाँ पे डेफिनेटली लिखने को मिल जाएंगे। उसके अलावा जो अभी तक उन डिजास्टर्स के लिए जो स्टेप लिए गए हैं सरकार के द्वारा, नेशनल जो स्टेप लिए गए हैं या फिर इंटरनेशनल जो स्टेप्स लिए गए हैं वो डेफिनेटली आपको यहाँ पे मेंशन करने पड़ेंगे, ठीक है। तो जैसे हमारा Disaster Management एक्ट है या जो गाइडलाइंस हैं, सेंडाई जो फ्रेमवर्क है इंटरनेशनल, योगो जो प्रोटोकॉल है, इस तरह के जो स्टेप्स हैं ये आपको हर डिजास्टर के बारे में लिखने हैं। साइक्लोन के बारे में अलग से, फ्लड के बारे में, ड्रोट के बारे में, हर किसी के बारे में आपको सेपरेटली सेपरेटली इसको लिखना पड़ेगा। उसके अलावा सॉल्यूशंस जो आप सजेस्ट कर सकते हो, इसको कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, उसकी फंक्शनिंग को, अगर करंट में कुछ इंप्रूव करना है तो कैसे कर सकते हो, फ्यूचर में कोई विजडम के तरह के कोई सॉल्यूशन आप सजेस्ट कर सकते हो तो वो भी आप अपने नोट्स में लिख लीजिए। एक बार जब इन डायमेंशंस को आप कवर कर लोगे अपने नोट्स में तो उसके बाद आपका बेसिक बेसिक पूरा पोर्शन कवर हो ही जाता है। उसके बाद सिर्फ आपको अगर वो कोई भी क्वेश्चन पूछे फ्लड के रिगार्डिंग, ड्रोट के रिगार्डिंग, तो एज इट इज आपके वो नोट्स की जो डायमेंशंस हैं वो आप वहां पे लिख सकते हो आराम से, जिस तरह से भी उसने वो क्वेश्चन में वहां पे पूछा है। और क्योंकि करंट अफेयर में आपको पता है अगर वो टॉपिक पूछा गया है तो इंट्रोडक्शन में आप उसको सिंपली मेंशन यहाँ पे कर सकते हो। अब सोर्सेज की बात करते हैं, क्योंकि स्टूडेंट का एक सबसे बड़ा कंसर्न का जो मुद्दा होता है that is about the sources. Disaster management के लिए कोई ऐसा आपको स्पेसिफिक बुक आपको रेफर नहीं करूंगा मैं, और आपको पढ़ना भी नहीं है। मार्केट में कुछ बुक्स मिलती हैं उसको आप छोड़ सकते हो, कंप्लीटली पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। हमारे पास कुछ ऑलरेडी रिसोर्सेज हैं जो बहुत अच्छे हैं, जो वेल रिसर्च्ड हैं और बढ़िया हैं, वो आप यहाँ से कर सकते हो। एनडीएमए गाइडलाइंस जो है आपको पढ़ना है, ठीक है। नेशनल Disaster Management अथॉरिटी, इसकी जो गाइडलाइंस होती हैं अलग अलग डिजास्टर्स को लेके, आप उसको रेफर कर सकते हो। आपके जो नोट्स हैं उन नोट्स में पर जो पर्टिकुलर डिजास्टर के रिगार्डिंग जो गाइडलाइंस दी गई हैं आप अपने नोट्स में उनको यहाँ पे मेंशन करोगे। तो डिजास्टर में जो एनडीएमए की जो गाइडलाइंस हैं ये आप किसकी वेबसाइट पे जाओगे तो जो है देखिए आप इसकी वेबसाइट भी मैंने यहाँ पे बनाया था, हाँ तो हम्म, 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 ये रही इसकी वेबसाइट, ठीक है। तो नेशनल Disaster Management अथॉरिटी की वेबसाइट पे अगर आप जाओगे तो वहां पे आपको देखिए एनडीएमए गाइडलाइंस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा।
और गूगल पे सिंपली टाइप करोगे ना एनडीएमए गाइडलाइंस तो वो आपको आ जाएगा। तो यहाँ पे अलग-अलग जो है गाइडलाइंस जो इसने दी हुई हैं, इन गाइडलाइंस में जो आपको लगता है जो काम की चीज़ें हैं, जो आपके डिजास्टर्स को, जो 10 डिजास्टर की हम लोगों ने बात की है उसके बारे में जो कवर करता है, तो उसको आप अपने नोट्स में लिख सकते हो। एक बार जब आप उसको नोट्स में लिख लोगे तो उसके बाद आपको दोबारा से इस सोर्स को कभी भी रेफर करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसको आप बंद करके रख सकते हो आराम से, ठीक है। तो इसको आप डाउनलोड करके आराम से यहाँ से पढ़ सकते हो। एक तो आपकी एनडीएमए गाइडलाइन हो गई जो आपको करना है। दूसरा एक योजना का एडिशन था दो जनवरी 2017 में। तो योजना के जब आर्काइव में जाओगे, गूगल पे आप लिख देना सिंपली यो, योजना आर्काइव्स, तो वहाँ पे 2017 के एडिशन को आप डाउनलोड करोगे तो वहाँ पे Disaster Management के रिगार्डिंग पूरे का पूरा वो एडिशन Disaster Management के बारे में ही था। देखिए इस तरह से कुछ देखने को मिलेगा। ये योजना 2017 का जनवरी वाला पार्ट है। इसमें देखिए जो है फोकस मैनेजिंग डिजास्टर रिस्क के बारे में बात करता है, है ना, ट्रेनिंग और कैपेसिटी बिल्डिंग के बारे में बात करता है, इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव के बारे में बात करता है, और role and importance of the immediate trauma care के बारे में बात करता है, chemical disaster, biological disaster, physiographical first aid, तो इन सारे के सारी चीज़ों के बारे में बात करता है। यहाँ से देखिए आपको लाइन टू लाइन नहीं पढ़ना है, वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ना है। आपके जो 10 डिजास्टर हैं उनके बारे में कुछ खास अगर चीज़ें यहाँ पे हैं, कुछ गाइडलाइंस दी गई हैं, कुछ सॉल्यूशंस दिए गए हैं, कुछ रीजंस दिए गए हैं, तो उसको अपने नोट्स में आप ऐड कर सकते हो। तो एक बार जब अपने नोट्स में उनको ऐड कर लोगे अच्छे खासे, तो आप फिर को इसको मैंने इस मैगजीन को दोबारा से पढ़ने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये कुछ आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। उसके अलावा सेकंड एआरसी की जो थर्ड रिपोर्ट है, बेसिकली सेकंड एआरसी की जो आपकी कंप्लीट रिपोर्ट आती है उसके अंदर जो थर्ड रिपोर्ट है वो पूरी क्राइसिस मैनेजमेंट के बारे में है। यहाँ अब ये इसको भी ये बहुत मोटी चौड़ी है, इसके हर लाइन टू लाइन आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। आपके सिलेबस के हिसाब से जो डिजास्टर हम लोगों ने डिस्कस किए हैं वहां से अगर आपको कुछ मटेरियल यहाँ से हेल्प मिलती है तो डेफिनेटली आप उसको कर सकते हो। इसको भी शायद मैंने कहीं डाउनलोड तो किया था, हाँ ये रहा। तो ये जो सेकंड एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म कमीशन था, इसकी जो क्राइसिस मैनेजमेंट वाली थर्ड रिपोर्ट है, इसको आप एआरसी की वेबसाइट पर जाके फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हो। थर्ड रिपोर्ट है ये, ठीक है। तो इसके अंदर देखिए क्या क्या चीज़ें, देख पूरा क्राइसिस मैनेजमेंट के बारे में इसका जो पूरी scale of the crisis, types of crisis, यह सब चीज़ें बताई हुई हैं। Cyclone, tsunami, flood, landslide, industrial disaster, epidemics के बारे में बात की गई है। तो जो कोविड नाइन्टीन वाला जो एस्पेक्ट है, आप यहाँ से एपिडेमिक और पेंडेमिक से जोड़ के, है ना, उसको एक बढ़िया सा टॉपिक आप यहाँ पे आराम से बना सकते हो। न्यूक्लियर हैजार्ड की यहाँ पे बात की गई है, है ना। तो वे कुछ कुछ चीज़ें जो है यहाँ पे बताई गई हैं। तो रिस्क रिडक्शन कैसे करना है, रिस्पॉन्ड कैसे करना है, मिटिगेशन कैसे करना है, वो आप इसमें भी यहाँ से कुछ कुछ चीज़ें जो आपको लगता है आपके काम की हैं उसको निकाल के आप एक अपने नोट्स में ऐड कर सकते हो। तो एक बार अपने नोट्स में बस उसको ऐड करना है, उसके अलावा ये आपका पूरा काम खत्म हो जाएगा। कोई बहुत ज़्यादा डिटेल्ड डॉक्यूमेंट आपको नहीं बनाना है, हल्की फुल्की चीज़ें आपको कवर करनी है। उसके अलावा जो न्यूज़पेपर आता है ये आपके करंट अफेयर के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट हो जा सकता है, जैसे चेन्नई फ्लड के बारे में, हीट वेव या फिर आसाम फ्लड के बारे में बात करते हैं, केरला फ्लडिंग के बारे में बात करते हैं ना।
तो इस तरह की चीज़ें आप डेफिनेटली वहाँ से कर सकते हो। तो ये तो आपका सोर्सेज हो गया, और किस तरह से आपको यहाँ पे नोट्स में कौन सी चीज़ें ऐड करनी है वो आप इजीली देख सकते हो। तो एक बार जब आप इतनी चीज़ें कर लोगे तो काफ़ी चीज़ें जो है यहाँ पे आपकी ईजिली हैंडल हो सकती हैं। अब बात करते हैं Disaster Management के ओवरऑल <clears throat> के आंसर्स के अंदर हम लोग क्या-क्या मेंशन कर सकते हैं, कौन सी चीज़ें की आपको रिक्वायरमेंट होती है। तो Disaster Management को बेसिकली आप दो, दो भागों में डिवाइड कर सकते हो। पहला आपका जो पूरा बेसिक पार्ट आता है और दूसरा आपका डिजास्टर स्पेसिफिक पार्ट होता है। तो डिजास्टर स्पेसिफिक पार्ट में वही ड्रॉट, फ्लड, साइक्लोन्स, यही जो दस हम लोगों ने बात की है, ये आपका हो जाएगा। लेकिन आंसर के अंदर आपको क्या-क्या चीजें कवर करनी है, तो कुछ बेसिक चीजें होती हैं Disaster Management में जो आपको बेसिकली पता होना चाहिए। जैसे क्राइसिस और डिजास्टर में क्या फर्क होता है, क्राइसिस क्या होता है, डिजास्टर क्या होता है, कैसे ह्यूमन का यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल होता है, कैसे हम लोग मिसमैनेजमेंट करते हैं, वो सारी सारी चीजें आपको यहाँ पे बेसिक की चीजें पता होनी चाहिए। उसके अलावा साइक्लोन, साइकिल्स ऑफ डिजास्टर, ठीक है, यहाँ पे जो है हमारे एक दो तीन चार पाँच, ये कुछ पाँच या छः जो हमारे पास स्टेप्स होते हैं, response, recovery, development, mitigation, preparedness, हर टर्म का आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो जितनी भी टर्म है यहाँ पे रिस्पॉन्स, रिकवरी, डेवलपमेंट, आप जब भी आंसर लिखोगे तो आप कोशिश करो कि अपने आंसर में कम से कम इनको, आपको इनको इंक्लूड करो। जैसे साइक्लोन के बारे में उसने पूछा या अर्बन फ्लडिंग के बारे में पूछा, या फिर जो ग्लेशियर बर्स्ट होता है उत्तराखंड में जो हुआ था चमोली डिस्ट्रिक्ट में, है ना, वहां पे जो है response, recovery, development, mitigation, preparedness वगैरह, ये सारी चीजें आपके आंसर में डेफिनेटली कवर होनी चाहिए। और एक इस तरह का डायग्राम भी आप बना सकते हो, डायग्राम का यहाँ पे स्कोप होता है, फ्लो चार्ट का यहाँ पे स्लोप होता है, तो ये चीज जो है आपको डेफिनेटली पता होनी चाहिए अगर आपको तैयारी करनी है तो ये अपने नोट्स में डेफिनेटली इनके बारे में आप अच्छे से लिखें। तो साइक्लोन का, चाहे वो साइक्लोन की बात कर रहा हो, चाहे वो फ्लडिंग की बात कर रहा हो, चाहे लैंडस्लाइड की बात कर रहा हो, ये सारी की सारी डायमेंशन आपके नोट्स में कवर हो रही होनी चाहिए। About recovery, development, mitigation, preparedness, response and all that, ये पूरा साइकिल होता है। ये साइक्लोन के लिए भी होता है, <coughs> सॉरी लैंडस्लाइड के लिए भी होता है, हर तरह के साइक्लोन के लिए ये चीजें यहाँ पे मानी जाएंगी। उसके अलावा मिटिगेशन क्या होता है, रिस्पॉन्स क्या होता है, दोनों में क्या फर्क होता है, वो थोड़ी चीजें आपको देखना है, बिल्कुल बेसिक बेसिक सी चीजें हैं। कम्युनिटी बेस्ड मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, इसका क्या इंपॉर्टेंट रोल होता है, ये थोड़ा आप देख सकते हो। न्यूज़पेपर में कई बार बहुत इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पे आ जाती हैं। जैसे कि हम बात करें, जैसे 2004 में जो सुनामी आया था, उस सुनामी में there was lot of destruction in the eastern coast of India, specially Tamil Nadu and Andhra. But at the same time जो आंध्र प्रदेश में जो ट्राइबल लोग रह रहे थे, they were not that much influenced, because वो ट्राइबल लोग ना, they were using their traditional knowledge जो उनकी थी, लेकिन यहाँ पे people were not using their traditional knowledge. तो कम्युनिटी बेस्ड मैनेजमेंट कैसे किया जा सकता है, है ना। आपका जो लैंडस्लाइड उत्तराखंड में या हिमाचल में बहुत फ्रिक्वेंटली आते रहते हैं, specially during the time of monsoon, वहां पे आप लोगों को किस तरह से ट्रेन कर सकते हो, कम्युनिटी बेस्ड मैनेजमेंट का वहां पे क्या इंपॉर्टेंट रोल हो सकता है along with the technology and all that, तो वो आप डेफिनेटली आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। उसके अलावा का जो नेशनल Disaster Management एक्ट है 2005, इसका एक एक प्रोविजन आपको बड़े अच्छे से पता होना चाहिए, ठीक है। जैसे अभी कोविड नाइन्टीन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा, it was also a disaster because इसको हम लोगों ने एनडीएमए 2005 के अंदर ही इसको इंक्लूड किया था, तो डेफिनेटली वो चीज़ आपको यहाँ पे मेंशन करनी चाहिए। आपके नोट्स आप बना लीजिए, जो एनडीएमए की जो एक्ट के अंदर जो प्रोविजंस हैं वो आपको पता होने चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें आपको आंसर में मेंशन करने के काम आएंगी। उसके अलावा आपका जो नेशनल Disaster Disaster Management जो प्लान है, इस प्लान के अंदर जो है कौन कौन सी चीज़ें की गई हैं, वो पूरे का पूरा आपका डिजास्टर साइकिल की बात करता है, response, mitigation, preparedness and all that, वो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। उसके अलावा जो आपकी इंटरनेशनल फ्लेम फ्रेमवर्क है, जैसे सेंडाई हो गया या फिर इंडिया स्पेसिफिक अगर इंडिया ने कोई इस तरह का स्टेप लिया है, जैसे आ, उन्होंने आ, जो है एक क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है रिस्क, डिजास्टर रिस्क जो है वो रिस्पॉन्स वाला एक उन्होंने एक नया इनिशिएटिव लिया है, अभी कॉप 26 में भी उसके बारे में बात की गई थी, है ना। योगो प्रोटोकॉल है आपका। तो ये जो इंटरनेशनल या फिर नेशनल जो चीज़ें हैं डेफिनेटली ये आपको पता होनी चाहिए। तो ये आपकी बिल्कुल बेसिक बेसिक सी चीज़ें हैं जिसके बारे बिना आपका काम नहीं चलेगा। तो ये तो कुछ कुछ चीज़ें होगी। अब जब आंसर लिखते हो Disaster Management में ना कीवर्ड बहुत मैटर करता है, है ना। जनरल आंसर सभी लोग लिखेंगे। मान लो उसने क्वेश्चन पूछ लिया आपका कि लाइक मान लो this was a simple question और उसने पूछ लिया as in the background of the climate change over a period of few decades we are experiencing more of the cyclones in Bay of Bengal and it led to lot of disaster, है ना। तो इसके बारे में मान लो आपसे कोई क्वेश्चन उसने पूछ लेता है, तो यहाँ पे नॉर्मल और नॉर्मल सी चीजें सभी लोग लिखने वाले हैं। डिजास्टर की उसका मिसमैनेजमेंट हुआ, उसका कंसिक्वेंसेस क्या हुआ, स्टेप कौन कौन से लिए। लेकिन यहाँ पे कीवर्ड Disaster Management के पेपर में बहुत मैटर करता है। कीवर्ड इन द सेंस कि जब भी आप वहाँ पे कोई प्रोविजन लिखते हो या गाइडलाइंस लिखते हो, आप उसको बताइए कि ये एनडीएमए की गाइडलाइन है, ये हमारे प्लान के अकॉर्डिंग ये जो दिया हुआ है, crisis, disaster management, risk response, responsibility, preparedness, community management, ये सारे के सारे वर्ड जब आप यूज करो ना कीवर्ड्स, तो एग्जामिनर को एक बहुत अच्छा सिग्नल जाता है कि इस बच्चे ने जो पढ़ाई कर रखी है, इस एस्पिरेंट ने, वो एक बहुत ही ना एक, एक ऑर्गेनाइज्ड तरीके से कर रखी है। तो ऐसे कोई सिंपल सिंपल सी चीजें बोल के नहीं निकल जाना है सरफेस पे। तो ये चीजें आप जब यूज करोगे ना, आ, उसको critical infrastructure, preparedness, response and all that, बहुत अच्छा इन्फ्लुएंस पड़ता है। आप एक डायग्राम बनाने का भी स्कोप यहाँ पे होता है। तो आपकी जो एनसीईआरटी में इलेवंथ स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी में भी एक डिजास्टर वाला चैप्टर है, वहाँ पे कुछ फ्लो चार्ट्स वगैरह आपको मिल जाएंगे, अगर आपका मन है तो वहां से भी आप कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा जहाँ से आपको कुछ फ्लो चार्ट वगैरह लगता है, डायग्राम आप बना सकते हो, तो डेफिनेटली उसको भी आप बना सकते हो। जैसे मान लो हीट वेव के बारे में उसने क्वेश्चन पूछ लिया, तो हीट वेव में आप इंडिया का एक सिंपल सा मैप बना सकते हो, उसमें बता सकते हो कि इंडिया में कौन कौन से रीजन्स हैं जहाँ पे ज़्यादातर जो है हीट वेव के केसेस होते हैं, है ना। आप वहाँ पे वो जो तेलंगाना वाला रीजन, जो, जो आपका रेन शेडो एरिया है वो साउथ इंडिया में, वो वाला दिखा सकते हो, या फिर नॉर्थ वेस्ट इंडिया जहाँ पे हीट वेव्स बहुत प्रोमिनेंट होती हैं, है ना। तो वो, वो कुछ चीज़ें आप दिखा सकते हो इस तरह के अगर क्वेश्चन आपके आते हैं। जैसे फ्लडिंग की अगर वो क्वेश्चन आते हैं तो ट्रेडिशनली जो है वो फ्लड जो है किस तरह से आता था, अभी अर्बन फ्लडिंग की हम लोग बात करते हैं, स्मार्ट सिटी से जोड़ के आप उसको क्वेश्चंस को बना सकते हो। तो वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे इस तरह से सिंपल सिंपल तरीके से कर सकते हो। लेकिन आपको कोशिश करना है कि जब भी आप अपने एग्जाम में आंसर लिखते हो, आपका आंसर आता है, तो ये जो चीज़ें हैं प्रिपेयर्डनेस, रिस्पॉन्स वगैरह, ये सारी डायमेंशन आप बेसिकली कवर करें। आपको जो नोट्स बनाने हैं उस नोट्स को आपको इस तरीके से ही बनाना है कि ये जो पर्टिकुलर डिजास्टर है, है ना, वो सारी की सारी चीज़ें। तो एक तो आपका बिल्कुल ये बेसिक पार्ट हो गया Disaster Management का। दूसरा होता है आपका डिजास्टर स्पेसिफिक। तो जिन डिजास्टर के जैसे ड्रोट, फ्लड, साइक्लोन, सुनामी वगैरह, ये जो डिजास्टर स्पेसिफिक चीज़ें हैं इनके आपको नोट्स बनाने हैं और वो सारी के सारी डायमेंशन आपको ये कवर करनी पड़ेंगी, है ना। उसका response, recovery, development, mitigation, preparedness, ये हर साइकिल, हर डिजास्टर के बारे में आपको लिखना है कि साइक्लोन के हम लोग रिस्पॉन्स कैसे कर सकते हैं, उसके लिए बाद में जो है रिकवरी कैसे कर सकते हैं, अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं, उसको मिटिगेशन कैसे कर सकते हैं, प्रिपेयर्डनेस कैसे कर सकते हैं, कोई नई टेक्नोलॉजी है तो उस टेक्नोलॉजी को हम लोग यहाँ पे कैसे यूज कर सकते हैं, कम्युनिटी पार्टिसिपेशन कैसे कर सकते हैं। तो ड्रोट्स, फ्लड, साइक्लोन्स वगैरह ये सारी चीज़ें आपको उसको वहीं पर बनानी है। तो एक बार जब आपका ये बन जाएगा ना तो बहुत ज़्यादा नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि एक, एक डिजास्टर के लिए, किसी भी एक डिजास्टर के लिए आपका एक या एक डेढ़ पेज से ज़्यादा नहीं बनने वाला है। और ये भी मैं बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, एक पेज में आपका पूरा कवर हो जाता है, है ना, बहुत ज़्यादा डिटेलिंग में नहीं जाना आपको। तो हल्की हल्की सी चीज़ें लिखनी है। आपके जो सोर्सेज हैं इन सोर्सेज को आप, आप जो है करिए, एनडीएमए गाइडलाइंस या योजना का आप पढ़ सकते हो, सेकंड एआरसी। ये आपकी कोई, ये आपकी कोई स्टैंडर्ड बुक्स नहीं है, ये आपकी ना बस रेफरेंस बुक्स हैं, ठीक है। ये आपके रेफरेंस बुक्स हैं। जो 10 डिजास्टर आपको बताए हैं, कुछ वो जो मैन मेड भी हैं, उनके रिगार्डिंग जो खास खास चीजें हैं आप उसको यहाँ से पिकअप कर सकते हो। यहाँ से आप उसको निकालिए, अपने नोट्स में ऐड कीजिए और उसके बाद उन सोर्सेज को अपना फेंक दीजिए, ठीक है। वहां से उसकी फिर कोई जरूरत नहीं है सच। फिर थोड़ा बहुत जो करंट अफेयर में अगर कुछ जैसे, जो ड्राफ्ट हमारा ई आई है, उसको, उसको अगर कुछ चेंजेस हुए हैं तो आप वहाँ पे कुछ कर सकते हो। अगर Disaster Management जो फंड की हम लोग बात करते हैं जो सेंट्रल लेवल पे है, फिर स्टेट लेवल पे उनकी फंडिंग कैसे की जाती है, उस फंडिंग के स्ट्रक्चर में अगर कोई चेंजेस हुए हैं तो थोड़ा करंट अफेयर वाला पार्ट आपका यहाँ पे आ जाएगा। आ, लेकिन मोर और लेस 95% से प्लस जो भी आप यहाँ पे क्वेश्चंस देखोगे तो बेसिकली ये आपके जो है आ, ये अच्छा, ये तो question drought environment impact assessment वाला थी, अलग से टॉपिक हो जाता है, Disaster Management का नहीं है। तो बेसिकली बात यह है कि जो आपके क्वेश्चंस आएंगे 95% प्लस वो आपके बिल्कुल स्टैटिक पोर्शन से आते हैं। हाँ, उन क्वेश्चन को जो पूछा जाता है वो डेफिनेटली उसके पीछे जो फिलोसफी होती है, इंस्पिरेशन होती है, that would be current, but ultimately the answer that you need to write that should be basically a static portion. और उस स्टैटिक पोर्शन में आप जो है ये जो 10 डिजास्टर आपको बताए हैं यहाँ से आप उसको आराम से कवर कर सकते हो और ज़्यादा समय नहीं देना है। एक एक डिजास्टर पे एक एक पेज का आपको हार्डली नोट्स बनेगा तो 5 7 10 पेज का आपके ओवरऑल नोट्स बन जाएंगे कुल मिला के, और उनको ही आपने रेफर करना है और वहां से क्वेश्चन आपका हैंडल हो भी जाएगा। तो बहुत ज़्यादा स्कोप नहीं है, इतना नहीं है कि इसमें हम लोग लोग जो है कहीं कहीं दिन लगा देंगे, 2-4 घंटे में 5 घंटे में एक बार आपके नोट्स बन जाते हैं अगर ठीक ठाक से, तो उसको बेसिकली आप डेढ़ दो घंटे में भी रिवाइज कर सकते हो। मैंने बच्चों को देखा आधे आधे घंटे में Disaster Management के नोट्स, क्योंकि वो बिल्कुल स्टैटिक पोर्शन है ना, कोई कोई ज़्यादा उसमें है नहीं कुछ करने को। और क्योंकि 10-15 क्वेश्चन नंबर का क्वेश्चन आने वाला है तो कोई मतलब नहीं है कि उस पर आप लोग जो है हफ्ता 10 दिन पढ़ाई करते रहो, आ, उसमें कोई ज़्यादा फिर वो कॉस्ट इफेक्टिव नहीं है। तो सही रहेगा कि वो आप वहाँ पे समय अपना थोड़ा सा सेव करिए और आपका जो दूसरा सेक्शन है, है ना, वहाँ पे आप उसको ज़्यादा टाइम डिवोट कर सकते हो। तो that would be like I would say better strategy here. ठीक है, तो यही है थोड़ा सा Disaster Management के बारे में, बस you should know how to do these things. लेकिन एक चीज़ आपको यहाँ पे देखनी पड़ेगी कि जो ज्योग्राफी का आपका जो स्टैटिक पार्ट है, जो फंडामेंटल पार्ट है, उसके बिना आप Disaster Management नहीं कर सकते। मान लो साइक्लोन की अगर बात करता है, अगर आपको साइक्लोन्स के बेसिक्स नहीं पता है, है ना, कंडीशंस क्या हैं, उसकी लोकेशंस क्या क्या होती हैं, कैसे वो आता है, उसकी डायरेक्शन कैसे कैसे होते हैं, इंडिया स्पेसिफिक साइक्लोन्स, उनकी नेमिंग एंड ऑल दैट, अगर आपको साइक्लोन के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, जो ज्योग्राफी वाला पार्ट है, तो फिर Disaster Management के क्वेश्चंस को जो आप प्रॉपर तरीके से आप देखो, हो सकता है रट्टा मार के आप उसको हैंडल कर भी लो, लेकिन जो एक बिल्कुल मैच्योर्ड जो आंसर होता है, ओवरऑल एक कंप्लीट जो आंसर होता है, वो फिर आप नहीं कर पाओगे वहां पे, है ना। और we, we, we never know, UPSC ना कई बार चीजों को कंबाइन भी कर सकता है, है ना, वो, वो, वो ज्योग्राफी और Disaster Management को कंबाइन करके आपसे क्वेश्चन पूछ लेगा। आपसे पूछ सकता है कि वो discuss the reason behind the flooding and, and suggest some solutions to address this problem specially in urban areas. मान लो यही उसने क्वेश्चन पूछ लिया, तो पहले वाला पोटा पार्ट आपको जो है ज्योग्राफी का हो जाएगा, where you would discuss the reasons behind the flooding. उसके अलावा जो सेकंड पार्ट आपका Disaster Management वाला हो जाएगा, where you need to suggest the solutions के how we can you know respond and, and, and mitigate and adapt in terms of flooding in the urban areas. तो ये यू नेवर नो, यूपीएससी उनको कंबाइन करके भी पूछ सकता है क्वेश्चन, अभी तक तो नहीं पूछा है लेकिन वो पूछ सकता है। तो जो आपका ज्योग्राफी का जो स्टैटिक पार्ट है वो आपने ज्योग्राफी में ऑलरेडी कवर कर लिया through your NCERTs, GC Leong and all that, वो आपकी अंडरस्टैंडिंग बनी हुई है, वो आपके नोट्स अलग से बने हुए हैं। Disaster Management वाले नोट्स आप अलग से बनाओगे जहां पे आप स्टैटिक पोर्शन को इंक्लूड नहीं करोगे, ठीक है। तो इस तरह से बिल्कुल 8-10 पेज का आपका एक, अ, मुश्किल से एक नोट्स बन जाएगा। कोशिश करो यहाँ पे कुछ डायग्राम वगैरह इंक्लूड अगर आप कर सकते हो, कुछ फ्लो चार्ट वगैरह इंक्लूड कर सकते हो, कुछ स्पाइडर चार्ट टाइप का कुछ भी, अ, जो आपको लगता है कि वो, क्योंकि ये चीज़ें आपको ना एक्स्ट्रा नंबर देती हैं। जब आप डायग्राम बनाते हो, फ्लो चार्ट्स वगैरह बनाते हो, तो आपको हेल्प मिलता है, बिकॉज आपका आंसर जो है वो ओवरऑल से थोड़ा हटके होता है, और जब आपका आंसर थोड़ा हटके होता है, ज़्यादा रेलेवेंट होता है, then definitely you fetch better marks, ठीक है। तो Disaster Management में इतना ही है, तो हम भी लोग इसको 2-3 घंटे की वीडियो नहीं बनाएंगे जैसा हम लोगों ने ज्योग्राफी वगैरह में बनाया था। तो कम नंबर का आता है तो दैट वुड बी हेयर। और उसके अलावा if you have any problem तो फिर डेफिनेटली हम आपके लिए हमेशा हैं ही हैं, आप पूछ सकते हो अगर आपको नोट्स मेकिंग में प्रॉब्लम हो रही है एंड ऑल दैट, कुछ भी आ, आपको करना है तो डेफिनेटली हम हमेशा ही यहाँ पे आपकी हेल्प के लिए बैठे हुए हैं। I hope that would be sufficient and if you like this video तो वीडियो को लाइक वाइक करिया करो, कमेंट सेक्शन में अपने सजेशन दे सकते हो आप हमेशा ही कि हम लोग और कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, आपकी क्या डिमांड्स हैं, uh, कौन-कौन सी वीडियो आप फ्यूचर में चाहते हो हम लेके आएँ, आपको क्या रिक्वायरमेंट है वो आप बता सकते हो। और डेफिनेटली सब्सक्राइब तो आप कर ही लोगे बिकॉज हम आपके लिए बहुत ज़बरदस्त कंटेंट लेके आते हैं हर syllabus का, और बहुत एक्सपीरियंस फैकल्टी हमारे पास है, टीम बहुत अच्छी है, और डेफिनेटली आपका और हमारा जब यू नो हम लोग साथ मिलकर काम करेंगे तो एक बहुत अच्छा डेफिनेटली हम लोग फ्यूचर में आपके लिए रिजल्ट लेके आएंगे। एंड दैट वुड बी ना, वो तो हमारे लिए तो देखो वही एक कह सकते हो इनाम होता है, प्राइज होता है हमारा जब हमारे स्टूडेंट अच्छा, अ, परफॉर्म करते हैं। चलिए, so that would be all for the day. I hope you got the points and you understood what I taught you. So that is all for the day. Thank you very much. All the best. जय हिंद।
सो, इतनी सारी काम की बातें करने के बाद अभी हम लोग सीधा मूव करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में, जहां पे मैं पिछले चार पांच साल के क्वेश्चंस की एनालिसिस लेने वाला हूं। हर क्वेश्चन हम लोग नहीं कर सकते, लेकिन सात आठ क्वेश्चन हम लोग यहाँ पे करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि वैसे भी आपके एग्जाम में वो एक क्वेश्चन पूछता है या फिर दो क्वेश्चन पूछता है, तो आपका मिनिमम से मिनिमम दस मार्क्स का और मैक्सिमम से मैक्सिमम ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आपका Disaster Management से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बहुत ही ज्यादा हम हम तीन चार घंटे के एनालिसिस यहाँ पे नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वैसे भी Disaster Management में जब भी आप क्वेश्चंस करते हुए आंसर करने की कोशिश करोगे तो आपका करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चंस यहाँ पे शायद सच नहीं आते हैं। आपको जो आंसर्स लिखने होते हैं वो मोस्टली नाइन्टी परसेंट से ज्यादा आपका स्टैटिक पोर्शन से ही आपको उसको अटेम्प्ट करते हो। हाँ, उस क्वेश्चन की इंस्पिरेशन करंट से ली जा सकती है और वो ली भी जाती है, लेकिन जो कंटेंट आप लिखते हो वो मोस्टली आपका, आपका स्टैटिक पोर्शन जो आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग होती है उस टॉपिक की, उसके अकॉर्डिंग ही वो आप करते हो। खैर, सीधा काम की बात करते हैं तो सब पहला क्वेश्चन जो आपके सामने है वो है डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस को लेके। डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस के लिए ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं एक साइकिल होता है, उस साइकिल के थ्रू आप यहाँ पे चलते हो। जब हम लोगों ने साइकिल की बात की थी तो इस साइकिल की मैं बात कर रहा हूं। तो कभी भी डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस का या कुछ इस तरह का क्वेश्चन आता है तो इस साइकिल को आप हमेशा ध्यान में रखिए, क्योंकि जो आप क्वेश्चंस लिखते हो तो उस क्वेश्चन को भी आप आंसर लिखते हो, उस आंसर को आप इस पर्सपेक्टिव से डेफिनेटली लिख सकते हो अगर वहां पे क्वेश्चन की डिमांड है तो। क्या होता है यहाँ पे देखिए, सबसे पहले होता है यहाँ पे मिटिगेशन। मिटिगेशन का मतलब होता है एक तरह से प्रिकॉशंस कह सकते हो, यानी कि किसी डिजास्टर के आने से पहले आप उन वो स्टेप लेते हो ताकि वो डिजास्टर आए ही ना। जैसे आप लैंडस्लाइड की बात करते हो तो लैंडस्लाइड से पहले जो स्टेप लिए जाते हैं ताकि लैंडस्लाइड आने से बचा जा सके, that is called your mitigation, है ना, उसको मिटिगेशन स्टेप बोलते हैं, जिसके लिए आप यहाँ पे प्रिपेयर करते हो बहुत सारी चीजों को। लेकिन एक बार वो जब डिजास्टर आ जाता है तो उस डिजास्टर के दौरान आप क्या करते हो, कैसे रिस्पॉन्ड करते हो, आपका जो मैकेनिज्म है, जो एनडीएमए है या जो स्टेट एनडीएम, जो स्टेट डीएमए है, वो किस तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं, अलग-अलग इंस्टीट्यूशंस किस तरह से यहाँ पे एक्शंस लेते हैं, कोऑर्डिनेशन करते हैं, that is your response. Society कैसे रिस्पॉन्ड करती है वो भी यहीं पे आ जाता है, आपको पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरह से रिस्पॉन्ड करता है वो आपका रिस्पॉन्स में आ जाता है।
एक बार जब वो डिजास्टर ओवर हो जाता है, उस डिजास्टर के ओवर होने के बाद आप कैसे रिकवरी करते हो, कितनी फास्ट रिकवरी करते हो, कौन-कौन से सेक्शन को सबसे ज्यादा इंपैक्ट हुआ है, कहाँ पे रिकवरी होने में सबसे ज्यादा समय लग रहा है, वो सारी की सारी चीजें आप जो है रिकवरी वाले सेक्शन में पढ़ते हो और फिर आप जो है दोबारा से उसको डेवलपमेंट, अपने ओवरऑल सिस्टम की डेवलपमेंट करते हो। तो जनरली ये चार पाँच स्टेप होते हैं, आप इन चार स्टेप को भी कवर कर सकते हो। अगर आपने डेवलपमेंट जोड़ना है तो डेवलपमेंट भी जोड़ सकते हो। तो बेसिकली आपका mitigation, preparation, response and recovery and बाद में सबके डेवलपमेंट। तो ये डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस का ही एक साइकिल आपका यहाँ पे बन जाता है, है ना, जिसे आप डिजास्टर साइकिल भी कहते हो। तो देखिए क्या कहता है वो पहले क्वेश्चन में, ये था हमारा पहला question, disaster preparedness is the first step, is the first step in any disaster management process. तो ये एक सिंपल स्टेटमेंट है, यहाँ पे कोई क्वेश्चन मार्क नहीं है। इसका मतलब ये हमारी इंट्रोडक्शन का कॉन्टेक्स्ट हो सकता है। इंट्रोडक्शन के जो है और कई तरीके होते हैं लिखने के, लेकिन एक जो उसका कॉन्टेक्स्ट होता है वो भी इंट्रोडक्शन का पार्ट बन सकता है। ये हर पेपर में लागू होता है। आगे कहता है एक्सप्लेन, मतलब वो अभी आपसे पूछ रहा है। पहले सेक्शन में, पहली स्टेटमेंट में उसने आपसे कुछ पूछा नहीं है, उसने आपको बताया है that disaster preparedness is the first step. तो आपदा प्रबंधन वो पहली तैयारी होती है। आप-, आपदा प्रबंधन में जो प्रिपेयर्डनेस होती है वो पहली तैयारी होती है डिजास्टर के समय में। Explain how hazard zonation mapping will help in disaster mitigation in the case of landslide. देखिए यहाँ पे उसने किस वर्ड का यूज किया है, मिटिगेशन वर्ड का यूज किया। तो थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन मैं इसको मानूँगा। इसका जो टफनेस लेवल है वो मैं मॉडरेट लेवल का बोलूँगा। टफ तो नहीं है लेकिन मॉडरेट है। देखिए यहाँ पे कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। पहली बात तो वो मिटिगेशन की यहाँ पे बात कर रहा है, डिजास्टर मिटिगेशन। उसने डिजास्टर रिस्पॉन्स की यहाँ पे बात नहीं की है, ध्यान रखो। डिजास्टर रिस्पॉन्स की बात उसने यहाँ पे नहीं की है, उसने सिर्फ मिटिगेशन की बात की है। और कि, और किस तरह से आप मिटिगेशन कर सकते हो कि मिटिगेशन, मिटिगेशन तो डिजास्टर आने से पहले होता है ना, डिजास्टर आने के बाद तो रिस्पॉन्स होता है। तो ये डिजास्टर के आने से पहले आप किस तरह से तैयारी कर सकते हो, बेसिकली उसकी बात कर रहा है। और उस तैयारी में हैजार्ड जोनेशन मैपिंग क्या रोल प्ले कर सकता है, ये वो बात कर रहा है। ये आपको बताना है कि भैया, और कौन से डिजास्टर की बात कर रहा है, लैंडस्लाइड की बात कर रहा है। वही तो आठ दस हमारे पास, अ, है ही है डिजास्टर, तो इसमें लैंडस्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो कहता है कि लैंडस्लाइड आने से पहले जो हम लोग मिटिगेशन करते हैं, प्रिवेंशन वाला मेजर करते हैं, उस प्रिवेंशन में हैजार्ड जोनेशन मैपिंग कैसे अपना रोल प्ले कर सकती है। ये यहां से आपको रिस्पॉन्स नहीं पूछ रहा है, मिटिगेशन पूछ रहा है, ये ध्यान रखना है आपको। तो जो आपको वो साइकिल था उसके अंदर मिटिगेशन वाले पार्ट को इसने उठाया है। Are you getting this point? और आपसे कह रहा है कि disaster preparedness is the first step in any disaster management process. तो ये आपका क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है। आसान सा क्वेश्चन है वैसे तो 250 वर्ड का है, इसलिए थोड़ा स्कोप हमारे पास हो जाता है यहाँ पे। तो आप 20 से 25 वर्ड्स में, मैक्सिमम 30 वर्ड्स में भी आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन लिख सकते हो। अब इंट्रोडक्शन में आप लिखोगे क्या, जो आपके क्वेश्चन का कॉन्टेक्स्ट है। आप डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस से स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है, डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस से स्टार्ट कर सकते हो। आप ये चीज देखिए कि जब आप एग्जाम की प्रिपरेशन करने आते हो या किसी भी चीज की तैयारी करते हो, आप कोई स्पोर्ट्स पर्सन हो, खेलने की तैयारी करते हो, है ना, आपकी शादी है, शादी से पहले आप तो सबसे पहले तैयारी की जाती है ना, उसके लिए प्रिपेयर हुआ जाता है। पहले आप प्रिपेयर होंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे। तो प्रिपेयर्डनेस एक पहला स्टेप होता है। तो इस जब एग्जाम की तैयारी करने आते हो पहले तो आप अपने आप को प्रिपेयर करते हो कि हाँ भाई मुझे तैयारी करनी है, मोटिवेशन आता अंदर से, इंस्पिरेशन आता है, दो चार लोगों से पूछते हो, गाइडेंस लेते हो, तो पहले तो अपने आप को प्रिपेयर करते हो। अब वो प्रिपेयर करने के कई तरीके होते हैं। आपके जो सोर्सेज हैं आप उनको कलेक्ट करते हो, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो, सिलेबस वगैरह जानते हो, पहचानते हो, थोड़ा यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह देखते हो, तब आप अपने आप को प्रिपेयर करते हो। आपकी जो कैपेसिटी है, अंडरस्टैंडिंग का जो लेवल है, उसको, अ, रिकॉग्नाइज करते हो, उसको देखते हो, तब जाके आप अपनी प्रिपरेशन करना स्टार्ट करते हो। तो सबसे पहला स्टेप होता है प्रिपरेशन। डिजास्टर के लिए भी सबसे पहला स्टेप होता है प्रिपेयर्डनेस। तो भैया disaster preparedness is the first step in any disaster process. तो यहां से भी आप अपने इंट्रोडक्शन को स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। Disaster preparedness is the first step, ठीक है, यहां से इंट्रोडक्शन का कॉन्टेक्स्ट बन सकता है। तो या तो यहां से स्टार्ट करिए सीधा सीधा सा, ठीक है, उसको लिखिए, उसको लिखिए that disaster preparedness is the first step among others just like response, mitigation etcetera. Here, अब ये तो एक सिंपल सा सेंटेंस हो गया डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस के, अपने, अपने उसकी इंपॉर्टेंस बता दी। अब आप इसको लैंडस्लाइड से यहां पे कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। सेकंड सेंटेंस में इसको बता सकते हो that Hazard zonation mapping can be very crucial when it comes to the mitigation of a disaster like landslide. या फिर ऐसे भी लिख सकते हो, for any type of disaster, for any type of disaster, specially, specially landslide, hazard zonation mapping can be very crucial. इस तरह से शुरू कर सकते हो, या फिर कई तरीके होते हैं करने के, आप उसको लैंडस्लाइड की डेफिनेशन से भी स्टार्ट कर सकते हो और फिर बता सकते हो कि हैजार्ड जोनेशन क्यों इंपॉर्टेंट है, या फिर आप हैजार्ड जोनेशन की डेफिनेशन से भी स्टार्ट कर सकते हो अपने क्वेश्चन को और फिर बता सकते हो कि how this is important for the mitigation of landslide. एक सेंटेंस में बताना है क्योंकि इलेबोरेशन तो आपका सेकंड पार्ट में कर ही लोगे। तो इसके इंट्रोडक्शन लिखने के कई सारे तरीके होते हैं, जो आपका मन करे आप उसके हिसाब से लिख सकते हो, कोई गलत सही यहाँ पे नहीं है, ठीक है। या प्रिपेयर्डनेस वाले तरीके से जाइए, ठीक है, या आप ऐसे जाइए। आप यहाँ पे आपका जो साइकिल है उस साइकिल को भी बना सकते हो, डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस वाले साइकिल को भी बना सकते हो, ठीक है। तो डेफिनेशन लिखिए, उस साइकिल बनाइए, उसके बाद अपना काम शुरू कीजिए। उसके बाद आपके जो यहाँ पे जो पार्ट बनता है वो बनता है explain how hazard zonation mapping will help in disaster mitigation. अब यहाँ पे समझना है कि इसकी जो बॉडी वाला पार्ट है वहां पे आप क्या लिखोगे। कहता है कि हैजार्ड जोनेशन मैपिंग कैसे हेल्प करती है, लेकिन कैसे हेल्प करती है वो तो अलग बात है, लेकिन उस मैपिंग की जरूरत क्यों पड़ी ये भी आपको थोड़ा सा बताना पड़ेगा, ज्यादा डिटेल में नहीं, थोड़ा सा बताना पड़ेगा, ठीक है, कि हैजार्ड जोनेशन की मैपिंग क्यों पड़ी और ऐसे कौन-कौन से एरियाज होते हैं जहां पे हैजार्ड जोनेशन मैपिंग की रिक्वायरमेंट होती है। हैजार्ड जोनेशन मैपिंग दोस्तों वो होती है ऐसे पर्टिकुलर एरियाज, जैसे उत-, क्योंकि लैंडस्लाइड की बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली ज्यादातर जो लैंडस्लाइड का, अगर आप देखिए यहाँ पे मैप आपको दिखाता हूं, तो सब सबसे क्रूशियल एरिया होते हैं लैंडस्लाइड वाले, वो आपका हिमालयन रीजन ही होता है, चाहे वो नॉर्थ ईस्ट इंडिया हो, उत्तराखंड, हिमाचल, जे एंड के, वो पूरा एरिया आपका काफी ज्यादा हैजार्ड प्रोन, प्रोन माना जाता है। ये डायग्राम आपका एग्जाम में बनाने की जरूरत नहीं है, बहुत कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, इतना ज्यादा जाने की जरूरत नहीं है। आप सीधा सा ये सर्कल वाला भी बना दोगे, that would also be sufficient for you, ठीक है। तो सेकंड पार्ट में आपको ये बताना है कि भैया how, why do we need hazard mapping. Hazard mapping वो होती है, कुछ जो एरियाज होते हैं जो बहुत सेंसिटिव होते हैं डिजास्टर के, कि यहाँ पे हम लोग लैंडस्लाइड की बात कर रहे हैं, उनको आइडेंटिफाई किया जाता है कि यहाँ पे सबसे ज्यादा लैंडस्लाइड आने के चांसेस हैं। तो जब आपको ये पता चल जाएगा कि वहां पे सबसे ज्यादा आने के चांसेस हैं, तो डेफिनेटली उसके अकॉर्डिंग आप वहां पे स्टेप भी ले सकते हो। तो अपने बॉडी वाले पार्ट में पहले तो आप ये बताओगे why do we need mapping, तो इसको हल्का सा बता दोगे, फिर उसको बता सकते हो कि आप कौन से एरिया यहाँ पे कवर करने चाहिए, ठीक है, जहां पे रेनफॉल बस्ट होता है, जहाँ पे ग्लेशियल बस्ट होता है वहाँ पे करना चाहिए। जहाँ पे जो हिल्स होती हैं बहुत यंग होती हैं, या जहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक्स होती हैं वहाँ पे आप कर सकते हो, है ना। जहाँ पे एक्सेसिव रेनफॉल होता है आप वहाँ पे इसकी मैपिंग कर सकते हो। जहाँ पे स्लोप बहुत स्टीप होता है वहाँ पे मैपिंग करनी चाहिए। जहाँ पे वेजिटेशन कवर बहुत कम होता है वहाँ पे करनी चाहिए। तो थोड़ा सा पहले वाले पॉइंट में आप हैजार्ड मैपिंग के बारे में उसको बता सकते हो कि भैया इसकी ज़रूरत क्यों है और कौन से एरिया में ज़्यादा रिक्वायर्ड होता है। दैट्स इट, ठीक है। अब आता है आपका सबसे मेन पार्ट, जहां पे आप उसको यह बताओगे कि हैजार्ड जोनेशन मैपिंग कैसे हेल्प करता है मिटिगेशन में, ठीक है। चलिए क्या बताना है आपको, वही चीजें बतानी है कि जब आपको ये पता चल जाएगा मैपिंग करने के बाद कि यहाँ पे ज्यादा लैंडस्लाइड आते हैं तो आप क्या कर सकते हो। आप वहां पे जो व्हीकल्स होते हैं, जो पिलग्रिमेज होते हैं, आप उनको डाइवर्ट कर सकते हो कि यहाँ पे जैसे मान लो अगर वो बोलता है कि जून जुलाई अगस्त सितंबर के महीने में, अगर आपको पता है एडवांस में ही आपने सैटेलाइट से इमेज लिया, वहां पे मैपिंग मैपिंग की, आपको पता है कि ये मानसून वाला समय है, यहाँ पे ज्यादा लैंडस्लाइड आते हैं, तो डेफिनेटली उस समय भी आप इंस्ट्रक्शंस दे सकते हो, डायरेक्शंस दे सकते हो कि आप यहाँ पे मत आइए, यहाँ पे विजिट मत कीजिए, पर्टिकुलर एरियाज में विजिट मत कीजिए क्योंकि यहाँ पे लैंडस्लाइड ज्यादा आते हैं। तो आप लैंडस्लाइड आने से पहले ही मिटिगेशन यहाँ पे प्रोसेस को फास्ट कर सकते हो, ठीक है। व्हीकल्स को डाइवर्ट कर सकते हो, दूसरे एरिया से वो लोग जा सकते हैं जहाँ पे कम लैंडस्लाइड आते हैं, वो सारी की सारी चीजें हैं। टूरिज्म को आप यहाँ पे रेगुलेट कर सकते हो अगर आपको एडवांस में पता होगा कि यहाँ पे लैंडस्लाइड प्रोन एरिया है। जो आपकी एनडीआरएफ यानी कि नेशनल डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड जो आपकी टीम है, ठीक है, और जो आपकी स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फंड की टीम है, वो स्टैंड बाई पे हो सकते हैं, मतलब वो तैयार हो सकते हैं एकदम से, है ना, वो हमेशा अलर्ट रह सकते हैं क्योंकि उनको पता है कि इस पर्टिकुलर एरिया में लैंडस्लाइड आ सकता है, तो वो पहले से अपने आप को तैयार कर सकते हैं, ठीक है। आपको पता है कि ये जो एरिया है लैंडस्लाइड प्रोन एरिया है, तो वहां पे आप कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज को बैन कर सकते हो। जैसे वहां पे डैम्स बनाए जाते हैं, रोड्स बनाए जाते हैं, होटल्स वगैरह बनाए जाते हैं, अम्यूजमेंट पार्क्स वगैरह बनाए जाते हैं, तो आप वहां पे इसको बैन कर सकते हो, रेगुलेट कर सकते हो। Are you getting this point? जो एग्रीकल्चर की प्रैक्टिस की जाती है लैंडस्लाइड प्रोन एरिया में, आप उनको भी रेगुलेट कर सकते हो। टेरेस फार्मिंग को वहां पे एनकरेज कर सकते हो क्योंकि टेरेस फार्मिंग जो है लैंडस्लाइड को रोकता है। दूसरे तरह तरह की फार्मिंग जो अनप्लान्ड या फिर आप कह सकते हो कि जो बढ़िया प्रैक्टिस नहीं होती, आप उनको रोक सकते हो अगर आपको पता होगा। जैसे जूम जूम कल्टीवेशन वगैरह को आप वहां पे रेगुलेट कर सकते हो, ठीक है। तो किसी लैंडस्लाइड प्रोन एरिया में अगर बहुत ज़्यादा डिफॉरेस्टेशन हो, हो चुका है पहले से वहाँ पे, या वहाँ पे जो है सोइल की क्वालिटी कम हो रही है, तो डेफिनेटली आप उसको वहाँ पे इंप्रूव कर सकते हो, वहाँ पे पेड़ पौधे लगा सकते हो, है ना, इस तरह की चीज़ें कर सकते हो। तो अगर आपने पहले से ही मैपिंग किया होगा तो इन तरीके से वो मैपिंग हेल्प कर सकता है डिजास्टर मिटिगेशन में, है ना। तो ये जो है पूरी की पूरी चीज़ है, यहाँ पे आप इस डायग्राम को डेफिनेटली बना सकते हो, ठीक है। हमारा जो ज्यादा फोकस रहने वाला है वो इसके ऊपर रहने वाला है, मिटिगेशन के ऊपर।
तो पहले तो आपको ये बताना है कि हैजार्ड, अ, जोन मैपिंग जोनेशन क्या होता है, ठीक है। आप उसको लैंडस्लाइड के इसके जोड़ के एक इंट्रोडक्शन थोड़ी सी छोटी सी लिख सकते हो या डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस के बारे में बता सकते हो। सेकंड वाले पार्ट में आप उसको बताओगे कि आपको इसकी ज़रूरत क्यों है और कौन से एरिया में ये किया जाना चाहिए। फिर आप उसको बताओगे कैसे वो आपकी हेल्प करता है और फिर कंक्लूजन में आप यहाँ पे लिख सकते हो that with the help of science and technology या फिर with the help of satellite imagery and the proper zonation of the mapping, not only landslide but other disasters can also be mitigated, or we can be better prepared for other disasters as well by exactly identifying or mapping the disaster prone areas. तो अभी आपने जो अपना कंक्लूजन है वो सिर्फ लैंडस्लाइड तक लिमिटेड नहीं रखना है, उसके स्कोप को आप थोड़ा बढ़ा सकते हो, ठीक है। ये थोड़ा आप यहाँ पे कर सकते हो। तो एक, एक छोटा सा आंसर आप यहाँ पे लिख सकते हो। हैजार्ड जोनेशन के लिए आपकी जो गाइडलाइंस हैं, ठीक है, वो जो आपके एनडीआरएमए की जो, जो आपकी गाइडलाइंस हैं वहाँ पे स्पेशल यूनिट दिया हुआ उन्होंने हैजार्ड जोनेशन मैपिंग के लिए, जहाँ पे इन्होंने लैंडस्लाइड की बात भी की है और दूसरे डिजास्टर्स की भी यहाँ पे बात की है। तो आप जब हमने बोला था आपको जो नोट्स बनाने हैं, आप यहाँ से उस पॉइंट को डेफिनेटली यहाँ पे कुछ मेंशंस कर सकते हो और अपने नोट्स में ऐड कर सकते हो, तो आपका आंसर हो जाएगा। बेसिकली आपका जो ये पूरा क्वेश्चन है ये पूरा स्टैटिक पोर्शन से ही कवर्ड है। हाँ, तो क्योंकि वो लैंडस्लाइड की बात कर रहा है तो इंट्रोडक्शन में आप या फिर कंक्लूजन में आप कोई एग्जांपल देके भी, अ, यहाँ से शुरू कर सकते हो। अ, जैसे अभी कोई उत्तराखंड में वहाँ पे कोई बड़ा लैंडस्लाइड या हिमाचल में कोई बड़ा लैंडस्लाइड आया है, अ, उस क्वेश्चन जब आपसे पूछा गया था एग्जाम में, तो आप उसको मेंशन कर सकते हो कंक्लूजन में that proper hazard zonation mapping can help us not only mitigation but a proper response such that so that a, a disaster like in Uttarakhand, अगर वहां पे मान लो चमोली डिस्ट्रिक्ट में लैंडस्लाइड आया है तो disaster like in Chamoli district can be avoided and we can better respond to such kind of disasters. यहां से भी आप कंक्लूजन इस तरह से ऐड कर सकते हो किसी प्रॉपर एग्जांपल के साथ, उसकी यूटिलिटी बता के। तो कई तरीके होते हैं कंक्लूजन लिखने के भी, और क्वेश्चन के डिमांड के हिसाब से आप यहाँ पे इंट्रोडक्शन भी लिख सकते हो। तो ये थोड़ा सा इस तरह से कर सकते हो। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है आपका? अगला क्वेश्चन कहता है वल्नरेबिलिटी के बारे में बात कर रहा है। वल्नरेबिलिटी की बात, वल्नरेबल का मतलब होता है कि आप कितने कमजोर होते हो, आप कितने सेंसिटिव होते हो, आपको डैमेज होने का कितना खतरा होता है, वो होती है वल्नरेबिलिटी, है ना। जैसे किसी का अगर रिस्पॉन्स सिस्टम, अगर किसी का इम्यून सिस्टम कमजोर है तो वो आदमी ज्यादा वल्नरेबल होता है क्योंकि उसको जल्दी डिसीज कैच कर लेते हैं, है ना। तो वो थोड़ा सा वल्नरेबिलिटी का आपको मतलब पता ही है पहले से। Vulnerability is an essential element for defining disaster impact and its threat to people.
Vulnerability is an essential element for defining disaster impact and threat to its people. सीधी सी बात है, डिजास्टर का इंपैक्ट तो वहां पे ज्यादा होगा जहां पे वल्नरेबिलिटी ज्यादा होगी, लोगों को ज्यादा थ्रेट तो वहीं पे होगा जहां पे वल्नरेबिलिटी ज्यादा होगी, है ना। आगे कहता है how and in what ways can vulnerability to disaster be characterised. आप वल्नरेबिलिटी को कैसे करेक्टराइज कर सकते हो, कौन कौन सी डायमेंशंस हैं जिससे जिससे आप वल्नरेबिलिटी को मेजर कर सकते हो। फिर कहता है discuss different types of vulnerability with reference to disasters. आपको टाइप ऑफ वल्नरेबिलिटी बतानी है, ठीक है। ये आपका सेकंड पार्ट हो यहाँ पे हो जाएगा। वैसे तो ये थोड़ा सा ट्रिक क्वेश्चन है, मैं बोलूंगा कि ये मॉडरेट टू टफ क्वेश्चन है, क्योंकि वल्नरेबिलिटी की टाइप्स और वल्नरेबिलिटी की जो करैक्टरिस्टिक्स होती हैं वो मोर और लेस ओवरलैप करती हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन के दो पार्ट बनाना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, लेकिन फिर भी क्योंकि इसने दो तरीके से क्वेश्चन को इस तरह से पुट किया है तो डेफिनेटली हम लोगों को भी उसी हिसाब से रिस्पॉन्ड यहाँ पे करना पड़ेगा, राइट। तो इंट्रोडक्शन में आप क्या कर सकते हो, इंट्रोडक्शन में सीधा सा आप वल्नरेबिलिटी से को डिफाइन कर सकते हो, ठीक है, बता सकते हो। वल्नरेबिलिटी का मतलब होता है susceptibility to damage in case of disaster, ठीक है। इन केस ऑफ डिजास्टर के आप कितने ज्यादा चांसेस हैं कि आपको डैमेज होगा, दैट इज कॉल्ड वल्नरेबिलिटी। जैसे मान लो कोई बिल्डिंग है, वो प्रॉपरली उसको कंस्ट्रक्ट किया गया है, अच्छा मटेरियल वहां पे यूज किया गया है, डिजास्टर प्रोन उस बिल्डिंग को बनाया गया है, तो डेफिनेटली उसकी वल्नरेबिलिटी कम है, वो ज्यादा स्टर्डी है। लेकिन कोई झुग्गी झोपड़ी है या कच्चे ईंटों से मकान बनाया गया है झुग्गी झोपड़ियों में, तो वो तो वल्नरेबल है बहुत ज्यादा, है ना। तो आप वल्नरेबिलिटी को यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो। और वल्नरेबिलिटी जो है बेसिकली दो तीन चीजों के ऊपर डिपेंड करती है, जैसे एक्सपोजर और कोपिंग मैकेनिज्म, कि आपका जो स्ट्रक्चर है, आपका जो पूरा सिस्टम है, वो कितना ज्यादा एक्सपोज्ड है डिजास्टर से। जैसे मान लो कोस्टल एरियाज हैं, coastal areas are much much exposed to the cyclones, लेकिन जो इंटीरियर एरियाज हैं they are very less exposed. सीधी सी बात है, है ना। जो बढ़िया कंस्ट्रक्ट बिल्डिंग बनाई गई हैं, ऊंचे वाले ग्राउंड पे बनाई गई हैं, they are very less exposed to flooding. लेकिन जो एरियाज लो लाइंग एरिया में एग्जिस्ट करते हैं, जो गांव या सिटीज जो एरिया, they are more exposed to flooding. तो ये आपकी वल्नरेबिलिटी डिसाइड करता है कि आप कितना एक्सपोज्ड हो भैया।
अब एक्सपोज तो आप हो गए हो, एक्सपोज होने के बाद भी आपका जो स्ट्रक्चर है, आपका जो सिस्टम है, वो किस तरह से रिस्पॉन्ड करता है जब डिजास्टर आ जाता है, ठीक है। तो इन दो चीजों के ऊपर वल्नरेबिलिटी एक्चुअली बेस्ड होती है। अब सपोज कीजिए कि आप बहुत ज्यादा एक्सपोज्ड हो, आप बहुत ज्यादा एक्सपोज्ड हो, ठीक है, और जैसे मान लो झुग्गी झोपड़ियां हैं और वो कोस्टल एरिया में है, now they are very very expose to the cyclones, लेकिन उनका जो कोपिंग मैकेनिज्म है, मतलब डिजास्टर से लड़ने की जो कैपेसिटी है, वो भी तो बहुत कम है। उस केस में डिजास्टर वहां पे बहुत ज्यादा इंपैक्ट करता है, तो वो बहुत ही ज्यादा वल्नरेबल हो जाते हैं जब वो बहुत ज्यादा एक्सपोज्ड होते हैं और कोपिंग मैकेनिज्म भी बहुत कमजोर होता है। अब एक आप दूसरा सिनेरियो लीजिए, मान लो कोई स्ट्रक्चर, मान लो कोई बिल्डिंग है, वो कोस्टल एरिया से पीछे हटके है। अब now they are very less exposed to cyclones, exposed कम होने के साथ साथ वो बिल्डिंग का स्ट्रक्चर भी अच्छा है, उसके अंदर मटेरियल भी बहुत बढ़िया यूज किया गया है, तो इसका मतलब उसका जो कोपिंग मैकेनिज्म है वो भी बहुत अच्छा है। Now they are very less vulnerable to the disasters. तो ये तो कोपिंग मैकेनिज्म और एक्सपोजर के बीच में जो है वो आपको बैलेंस बना के चलना है, तभी पता चलता है कि कोई चीज कितनी ज्यादा वल्नरेबल है, ठीक है। जैसे मान लो एक और आपको एग्जांपल देता हूं, जैसे मान लो, मान लो मैं किसी पर्सन का एक्स वाई जेड जो है किसी का एग्जांपल लेता हूं। अब इस पर्सन का इम्यून सिस्टम बहुत कमजोर है, ठीक है, और ये इम्यून सिस्टम तो कमजोर है ही, मतलब इसका जो कोपिंग मैकेनिज्म है वो काफी कमजोर है क्योंकि इसका इम्यून सिस्टम कमजोर है। अब ये आदमी हॉस्पिटल में मान लो काम करता है, ये सफाई कर्मचारी है और वहां पे कोविड के केस आ रहे हैं। Now that person is very exposed also, क्योंकि वो वहां पे लगातार पेशेंट के संपर्क में रहता है। एक्सपोज्ड होने के साथ साथ इसका कोपिंग मैकेनिज्म भी बहुत कमजोर है। इसका मतलब this person is very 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 vulnerable. तो इस तरह से डिसाइड होता है कि कोई चीज कितनी वल्नरेबल है कितनी नहीं है, ठीक है। तो थोड़ा सा मेरे ख्याल से आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। तो ये आपको सिंपल सा वल्नरेबिलिटी डिफाइन कर सकते हो अपने इंट्रोडक्शन में। बॉडी में यहाँ पे क्योंकि आपसे दो पार्ट पूछे गए हैं इसलिए आप दोनों पार्ट को यहाँ पे करोगे। कहता है how and in what ways, कौन से तरीके होते हैं वल्नरेबिलिटी को करेक्टराइज करने में, किस किस तरह से वल्नरेबिलिटी को करेक्टराइज किया जा सकता है।
यानी कि वल्नरेबल के करेक्टर्स क्या-क्या होते हैं, कई तरह के करेक्टर्स होते हैं, ठीक है, वल्नरेबिलिटी को करेक्टराइज करने के। जैसे अब सोशल वल्नरेबिलिटी होती है, तो यहाँ पे जो इसके जो टाइप होते हैं ना, टाइप और करेक्टराइज एक्चुअली दोनों सेम होती हैं, बस आपको लिखने का थोड़ा तरीका यहाँ पे अलग करना है। तो वल्नरेबिलिटी कई तरह की होती है। एक होती है आपकी फिजिकल वल्नरेबिलिटी, एक होती है आपकी social vulnerability, economic vulnerability, environmental vulnerability, attitudinal vulnerability, है ना, इंटेंजिबल वल्नरेबिलिटी, कई तरह की वल्नरेबिलिटी आपकी हो सकती हैं। उसी तरह से आप इसको करेक्टराइज करते हो। जैसे अगर कहीं पे डिजास्टर आ गया और वहां पे सोसाइटी है ना, उसके अंदर बिल्कुल यूनिटी है सोसाइटी के अंदर, और जब डिजास्टर आता है तो वहां के लोग आपस में यूनिटी के साथ उस डिजास्टर से लड़ते हैं, तो उसका कोपिंग मैकेनिज्म अच्छा है। तो यहां से भी हम लोग वल्नरेबिलिटी को करेक्टराइज कर सकते हैं थ्रू दिस मैकेनिज्म। या फिर सपोज वहां का फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बढ़िया है, रोड्स बहुत अच्छे बनाए गए हैं, टूटते नहीं हैं इतना इजीली, वहां पे जो कम्युनिकेशन का जो नेटवर्क है वो भी बहुत बढ़िया है, बहुत जल्दी डिस्कनेक्ट नहीं होता है, या फिर आपने लोगों को वहां पे प्रॉपर ट्रेनिंग दी हुई है कि डिजास्टर के समय में किस तरह से रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, उस तरह से भी आप अपनी वल्नरेबिलिटी को करेक्टराइज कर सकते हो, ठीक है। वहां पे साइंटिफिक अप्रोच कैसी ली जाती है डिजास्टर के समय में, उस तरह से करेक्टराइज कर सकते हो, ठीक है। सरकार वहां पे किस तरह की पॉलिसीज लेती है डिजास्टर के समय में या डिजास्टर से पहले, डिजास्टर के बाद में, उस तरह से आप वल्नरेबिलिटी को करेक्टराइज कर सकते हो। आज अच्छी पॉलिसी होंगी तो डेफिनेटली आप ज़्यादा डिजास्टर को अच्छी तरह से रिस्पॉन्ड कर सकते हो, मिटिगेशन कर सकते हो। तो ये कई तरीके होते हैं जिस तरह से आप, अ, उसको करेक्टराइज कर सकते हो। बेसिकली करेक्टराइजेशन और टाइप्स दोनों एक ही हैं, लिखने की थोड़ी सी अप्रोच आपकी बस यहाँ पे अलग होनी चाहिए। अब वो बात करता है टाइप्स कौन-कौन से हैं। तो पहले तो आपका फिजिकल टाइप हो गया। फिजिकल, अ, वल्नरेबिलिटी का मतलब वो जैसे आपका इंफ्रास्ट्रक्चर की बेसिकली वो बात कर रहा है। अगर आपका इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा होगा, अ, रोड्स अच्छे होंगे, electricity, communication and all that, वो आपके जो घर हैं वो प्रॉपर अच्छे बने होंगे, अ, उसके अंदर मटीरियल अच्छा हुआ होगा यूज, तो वो फिजिकल वल्नरेबिलिटी की वो बेसिकली बात कर रहा है, ठीक है। एक आपकी जो है सोशल, अ, वल्नरेबिलिटी यहाँ पे आ जाती है। सोशल वल्नरेबिलिटी का मतलब यहाँ पे ये है क्या जैसे जो पुअर हैं और जो रिच हैं, तो पुअर जो लोग हैं definitely they are more exposed to the disaster, है ना, and disaster is going to damage them more and more as compare to rich people, है ना। तो यहाँ पे एक सोशल यहाँ पे आ जाता है। उसके अलावा जो फिजिकली, अ, यू नो डिसेबल्ड होते हैं, अ, उनको they are more, they are more prone और they are more vulnerable to the damages. Women हैं, चिल्ड्रन हैं, ओल्ड एज पीपल हैं, है ना, they are more prone to the damages.
to the disasters, right. तो एक सोशल जो है आपका यहाँ पे ये वल्नरेबिलिटी का टाइप आप लिख सकते हो। अगला पॉइंट आप लिख सकते हो इकोनॉमिक वल्नरेबिलिटी के बारे में बात कर सकते हो ना, तो रिच एंड पुअर के बारे में ही वो यहाँ पे बेसिकली बात कर रहा है, ठीक है। हाई क्लास लो क्लास, अच्छी सोसाइटीज में वो रहने वाले जो लोग हैं, वो सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। क्योंकि डिजास्टर के बाद जब आप रिस्पॉन्ड करते हो, आप दोबारा से अपने आप को डेवलप करते हो, तो उसके लिए भी पैसे की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो इकोनॉमिक वल्नरेबिलिटी भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। एनवायरमेंटल वल्नरेबिलिटी तो डेफिनेटली सीधी सी बात है कि जो ऐसे एरिया होंगे जहाँ पे वेजिटेशन नहीं होगी, now they are more vulnerable, right. जहाँ पे डिफॉरेस्टेशन हुआ होगा दे आर मोर वल्नरेबल। जो ऐसे अर्बन एरियाज हैं जहाँ पे ग्राउंड वाटर रिचार्ज नहीं होता, या यार सपोज करो वहाँ पे फ्लडिंग आ गया, तो फ्लडिंग का जो पानी होता है उसको निकलने का कहीं पे रास्ता ही नहीं है ना, they are now more vulnerable. तो ये एनवायरमेंटल वल्नरेबिलिटी की बात आप यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हो, ठीक है। तो ये आप जो है टाइप्स और कैरेक्टराइजेशन में इस तरह से अपने पॉइंट्स यहाँ पे लिख सकते हो। खैर, क्योंकि 150 वर्ड्स हैं तो बहुत ज़्यादा लिखने का स्कोप भी नहीं है, थोड़ा-थोड़ा पॉइंट करके लिखोगे तब भी आपके 150 वर्ड यहाँ पे हो जाएगा। तो कंक्लूजन में डेफिनेटली क्योंकि आप प्रॉब्लम्स की बात कर रहे हो तो कंक्लूजन में एक सॉल्यूशन भरी आप यहाँ पे बात करोगे, है ना। तो सोल्यूशन में एक, अ, कंक्लूजन में आप दो चीजें लिखते हो, एक तो बात सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में बात कर सकते हो, तो we should have such kind of development और we should promote sustainable development so that, so that Uh, uh, during the time of disaster we can respond properly, and even after, uh, after and before disaster we can manage our, uh, we can man-, manage our, uh, affairs, uh, so that people and environment can be less and less prone to the damages. इस तरह का एक आप, uh, जो है थोड़ा सा कंक्लूजन लिख सकते हो। या फिर कोई गवर्नमेंट ने कोई स्टेप लिया है उसको आप डेफिनेटली कंक्लूजन में यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। जैसे coalition for the disaster resilient and infrastructure की बात अभी मोदी जी कर रहे हैं, आ, पिछले से पिछले साल उन्होंने इसको लॉन्च किया था। तो ये क्या है, coalition for the disaster resilient and infrastructure, है ना। हल्का सा आपको बता देता हूँ बेसिकली क्या होता है। अ, जैसे आप यहाँ पे बांग्लादेश का एग्जांपल लो, या फिर आप मालदीव का एग्जांपल ले सकते हो, या फिर कोई छोटा मोटा जो जैसे फिजी का एग्जांपल ले सकते हो, है ना। तो ये जो छोटे छोटे आइलैंड, अ, जो, अ, स्टेट्स हैं या फिर छोटी ऐसी कई कंट्री होती हैं जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा सा डेवलप नहीं है। मान लो मालदीव है, अब मालदीव के अंदर वो एक ही एयरपोर्ट है, है ना, they have only one airport. और सपोज करो वहाँ पे फ्लडिंग आ गया, या फिर वहाँ पे कोई बहुत बड़ा साइक्लोन आ गया, या फिर वहाँ पे कोई अर्थक्वेक आ गया, तो उनका तो एक ही एयरपोर्ट था, वही डैमेज हो गया, तो इसका मतलब पूरी दुनिया से उनकी कनेक्टिविटी खत्म हो जाएगी। तो इसका मतलब कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डिजास्टर रिजिलियंट होना चाहिए, ताकि डिजास्टर के समय में कम से कम उनका जो क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बना रहे, वो डैमेज ना हो, राइट। इसे कहते हैं डिजास्टर रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इसके लिए कुछ कंट्रीज को ग्रुप बनाया गया है। वो कंट्रीज तो जैसे यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, जापान, है ना, ये कंट्रीज मिलके कुछ फंडिंग करने वाली हैं ताकि इन पर कुछ आइलैंड कंट्रीज में ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाए ताकि भैया डिजास्टर के समय में वो कंप्लीटली कट आउट ना हो पूरी दुनिया से, है ना, और रिस्पॉन्ड कर सके प्रॉपर तरीके से। तो इसको भी आप coalition for the disaster resilient infrastructure लिख सकते हो। मेरे ख्याल से 2015-16 क्वेश्चन था ये, उस समय में इसको लॉन्च नहीं किया गया था, तो उस समय तो इसको मेंशन करने का स्कोप नहीं था, लेकिन आज के समय में इसको मेंशन करने का स्कोप है, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हो। आगे बढ़ते हैं। आगे वो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, एकदम पूरा फैक्चुअल टाइप का क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है, आपको सिर्फ फैक्ट्स पता होने चाहिए, आपको प्रोविजंस पता होने चाहिए। और बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था ये, बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था। How does the draft environment impact assessment, जिसे EIA बोलते हैं, नोटिफिकेशन 2020 डिफर, मतलब कैसे डिफरेंट होता है, differ from the existing EIA 2006। तो 2006 में जो हमारे पास एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट था, उसके अंदर अभी सरकार ने कुछ चेंजेस किए गए हैं, उसके बारे में बताना है कि भैया वो क्या-क्या चेंजेस हैं। बिल्कुल फैक्चुअल टाइप का क्वेश्चन है। पहले भी आपको बता चुका हूं कि EIA हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अलग से हमारे syllabus के अंदर मेंशन इसको किया गया है एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट को, ठीक है। वैसे तो ये क्वेश्चन एनवायरमेंट से रिलेटेड होता है, लेकिन इसमें कुछ डिजास्टर वाले प्रोविजंस भी होते हैं, तो इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को ना यहाँ पे भी इंक्लूड कर दिया। खैर ये क्वेश्चन वैसे वहाँ का है, बट बहुत फैक्चुअल है, क्योंकि जब इसके अंदर ये नोटिफिकेशन आया था वो तो बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म सरकार को झेलना पड़ा था और न्यूज़ पेपर्स में लगातार इसके बारे में बताया गया था कि जो नया EIA draft आया है उसके अंदर क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, क्यों चेंजेस किए गए हैं, उस सरकार की तरफ से उसका जस्टिफिकेशन भी दिया गया था और जो एनवायरमेंटलिस्ट लोग हैं उनकी तरफ से उसको बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म भी मिला था। और जो ऊपर मैं आपको बता ही चुका हूं कि ये जो पूरा स्टैटिक पोर्शन है, आपको EIA के बारे में सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। EIA के, के हमारे जो है 8 पिलर्स होते हैं, इन पिलर्स को बिल्कुल फिंगर टिप्स पे आपको पता होने चाहिए। हर जो पिलर होता है ये कैसे काम करता है, उसका क्रिटिसिज्म क्या है और उसका सॉल्यूशन क्या है, ये EIA के बारे में आपको सब कुछ इसके बारे में पता होना चाहिए। अगर आपको ये पता है तो आप ईजिली इसको आंसर दे सकते हो, कोई भी डिफिकल्ट आंसर नहीं है। मैं तो कहूँगा this is very easy question if you know your basics, ठीक है, दैट्स इट। अब ये जो EIA का नोटिफिकेशन आया है 2020 में, एक्चुअली इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस होता है ईज ऑफ डूइंग बिजनेस। सरकार चाहती है कि इंडिया का जो ease of doing business index है वो इंप्रूव हो। हालांकि अभी तो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को भी खत्म कर दिया गया है, आ, क्योंकि उसके अंदर कुछ फ्रॉड हो गया था, उसके बारे में हम लोगों ने बात किया है न्यूज़पेपर में। खैर, तो सरकार चाहती थी कि हमारा ease of doing business improve हो। और जिस होता क्या है ना, अगर आपको इंडिया में कोई बिजनेस लगाना है तो इंडिया में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स की परमिशन आपको लेनी पड़ती है, जहां पे एनवायरमेंट डिपार्टमेंट की परमिशन लेना सबसे क्रूशियल हो जाता है।
राइट। और जिसकी वजह से बहुत सारे प्रोजेक्ट वो लटके रहते हैं सालों साल तक, क्योंकि उनको क्लियरेंस ही नहीं मिलता। तो सरकार ने अभी उस प्रोसेस को काफ़ी इजी करने की कोशिश की थ्रू दिस नोटिफिकेशन, ताकि जो प्रोजेक्ट्स हैं वो जल्दी से जल्द इनको क्लियरेंस मिल सके और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो सके और इंडिया का जो ease of doing business report है वो रैंकिंग इंप्रूव हो सके। बेसिकली तो वो पर्पस था, इसी के लिए इसको लाया गया था, ठीक है। तो बस आपने इंट्रोडक्शन में क्या बताना है, ई आई ए को डिफाइन करना है, ठीक है। Ministry of environment forest and the climate change, वहां पे जो इसकी डेफिनेशन दी गई है वो ये दी गई है जो मैंने पहले लिखा हुआ है। यूनाइटेड नेशन एनवायरमेंट प्रोग्राम ने भी इसकी अपनी एक डेफिनेशन दे रखी है, आप कोई भी डेफिनेशन लिख सकते हो, लेकिन वो डेफिनेशन अच्छी होनी चाहिए। Environment impact assessment, environment impact assessment. कई बार क्या होता है ना, जब आप किसी कोचिंग में या किसी कॉलेज में या कहीं पे एडमिशंस लेने के लिए जाते हो, वो छोटा सा उससे पहले आपको एक टेस्ट देते हैं जिसमें आठ दस क्वेश्चंस लिखे होते हैं, आप बैठ के उसको अटेम्प्ट करते हो। उस टेस्ट लेने का पर्पस क्या होता है? उस टेस्ट लेने का पर्पस होता है कि वो आपकी परफॉर्मेंस को असेस करना चाहते हैं कि आप कितने पानी में हो बेसिकली। उसके बाद वो आपका एडमिशन देते हैं या नहीं देते हैं, दैट्स अ डिफरेंट केस। जैसे आपका जो प्रीलिम्स होता है, प्रीलिम्स में क्या करते हैं, आपको असेस करते हैं कि क्या आप मेंस लिखने के लिए क्वालिफाइड हो कि नहीं हो। दे असेस यू कि आप कितने सीरियस हो। ओके, तो ये जो कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जब लगाया जाता है उससे पहले ये असेस किया जाता है कि इसका एनवायरनमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, उसे ही एनवायरनमेंट इंपैक्ट असेसमेंट बोलते हैं। इसका सोसाइटी के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, वहाँ के एनवायरनमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, लोकल जो कम्युनिटीज हैं उसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, वहाँ का जो हेल्थ है उसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, वो सारी असेसमेंट की जाती है। उस असेसमेंट को करने के बाद उस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट के लिए परमिशन दी जाती है या फिर परमिशन को डिक्लाइन कर दिया जाता है। That is your environment impact assessment. अब 2006 में हमारे पास जो नोटिफिकेशन था उसको 2020 वाले के साथ कंपेयर करना है, इतना सा ही क्वेश्चन है। अब कंपेयर करने के कई सारे तरीके हैं, आप टेबल बना के भी कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। एक तरफ आप 2006 वाला लिखिए और एक तरफ जो है आप टू थाउजेंड ट्वेंटी ट्वेंटी वाला लिखिए, ठीक है। आराम से उसको इस तरह से टेबल में एक तरफ ये एक तरफ वो करके कर सकते हो आराम से। यहाँ पे कई सारी डायमेंशन कवर होनी चाहिए, जैसे आपका जो, अ, पोस्ट फैक्टो अप्रूवल है ये बहुत क्रूशियल है, इसको बहुत क्रिटिसिज्म भी मिला है। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आपको ये समझ में आ जाएगा। पोस्ट फैक्टो अप्रूवल, पोस्ट का मतलब होता है बाद में, अप्रूवल आप बाद में भी ले सकते हो। मान लो आपने कोई फैक्ट्री लगानी है, आप बिना परमिशन के फैक्ट्री लगाइए, आप वहां पे फैक्ट्री लगाने के बाद भी परमिशन ले सकते हो, इसे कहा जाता है पोस्ट फैक्टो अप्रूवल। लेकिन 2006 वाले में ऐसा नहीं था, आपको पहले अप्रूवल लेना पड़ता था, उसके बाद कंस्ट्रक्शन करनी पड़ती थी। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। पब्लिक पार्टिसिपेशन, अ, यहाँ पे बहुत कम हो गया है। पहले पब्लिक पार्टिसिपेशन के लिए 30 दिन दिए जाते थे, अभी पब्लिक पार्टिसिपेशन के लिए सिर्फ 20 दिन दिए जाते हैं। मतलब अगर आपको कोई ग्रीवेंस है, कोई प्रॉब्लम है तो आप 20 दिन के अंदर ही बताइए सरकार को, है ना। ये थोड़ा यहाँ पे कर दिया गया, पब्लिक पार्टिसिपेशन को कम कर दिया, कंप्लायंस रिपोर्ट इशू कर दिया गया है। अ, पहले जो है कंप्लायंस का मतलब होता है कि आप उसको कितना इंप्लीमेंट करते हो उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस के हिसाब से। पहले ये छः महीने के अंदर किया जाता था, अभी आप जो है उसको एक साल के अंदर करते हो। मान लो रिलायंस ने कोई फैक्ट्री लगाई है तो उसको छः महीने के अंदर सरकार को बताना पड़ता था कि भाई साहब जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जो गाइडलाइंस हैं, मैं उसको फॉलो कर रहा हूँ, ये मेरा रिपोर्ट है। अभी वो रिपोर्ट उसको साल भर के अंदर देनी पड़ती है। तो ये थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस कर दिए गए हैं। स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट, जैसे कोई डिफेंस का प्रोजेक्ट होता है या कोई और जिसको सरकार स्ट्रेटेजिक डिक्लेयर कर सकती है। बेसिकली सरकार ने ये बताया ही नहीं है नए नोटिफिकेशन में कि कौन कौन से प्रोजेक्ट को हम लोग स्ट्रेटेजिक मान के चल रहे हैं, ठीक है। तो वो थोड़ा सा चेंजेस यहाँ पे कर दिए गए हैं। उसके अलावा और भी तीन चार जो है छोटे मोटे यहाँ पे चेंजेस हैं। जो एरिया होता है प्रोजेक्ट का, उस एरिया को भी बढ़ा दिया गया है। और कोस्टल एरिया के जो एरियाज हैं या जो बॉर्डर एरियाज होते हैं वहाँ पे तो कोई पब्लिक पार्टिसिपेशन है ही नहीं। तो ये कुछ कुछ चेंजेस किए गए हैं ट्वेंटी ट्वेंटी वाले में, टू थाउजेंड सिक्स वाले में। तो आप इसको यहाँ से आराम से देख सकते हो। थोड़ा सा एनवायरनमेंट वाला क्वेश्चन है, फिर भी मैंने थोड़ा इसको डिजास्टर में डाल दिया गया है आपके लिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है डिस्क्राइब वेरियस मेजर्स। तो इसने आपसे पहले ही मेजर्स के बारे में पूछ लिया है। Describe various measures taken in India, तो इंडिया स्पेसिफिक बात कर रहा है। For disaster risk reduction before and after signing Sendai framework for the disaster risk reduction, मतलब डीआरआर की बात कर रहा है, 2015 and 2030. How is this framework different from the Hyogo framework for the action 2005? देखिए इसके बारे में हम लोग पहले भी बात कर चुके हैं। इंटरनेशनली अगर कोई स्टेप लिया जाता है डिजास्टर के लिए तो वो आपको पता होना चाहिए। डोमेस्टिकली जो स्टेप लिए जाते हैं वो भी आपको पता होने चाहिए, चाहे आपका Disaster Management एक्ट हो, चाहे आपका अथॉरिटी हो, चाहे आपकी फंडिंग हो, ठीक है, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। इवन अगर कोई स्टेट स्पेसिफिक अगर स्टेप लिए गए हैं डिजास्टर मिटिगेशन वगैरह के लिए, वो भी आपको पता होने चाहिए, क्योंकि एग्जाम्पल में वो आपके काम आते हैं। ये बिल्कुल स्टैटिक और फंडामेंटल पोर्शन होता है, ठीक है, कोई ज्यादा इसमें कुछ करना नहीं है। अगर आपको अभी सेंडाई फ्रेमवर्क पता है तो आप इसका आंसर आसानी से लिख सकते हो। और सेंडाई फ्रेमवर्क बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस दुनिया में Disaster Management के लिए यही सबसे जो है बड़ा इस समय जो है वो इंटरनेशनल एक इनिशिएटिव है डिजास्टर के लिए, इसके अलावा कोई है ही नहीं। तो एक ही है तो वो आपको याद करना पड़ेगा। सेंडाई से पहले ह्यूगो फ्रेमवर्क हुआ करता था, उससे पहले आपको वो याद करना था। तो बस आप इनको, इनके ना बस प्रोविजंस याद करने हैं, दैट्स इट। और इंडिया में सेंडाई को लेके क्या रिस्पॉन्ड किया गया है, सेंडाई से पहले इंडिया में जो पॉलिसीज थी और सेंडाई के बाद में जो इंट्रोड्यूस की गई हैं वो आपको बताना है। तो इंडिया स्पेसिफिक चीजें आपको यहाँ पे बतानी है पहले वाले पार्ट में। सेकंड वाले पार्ट में आप ह्यूगो के बीच में और सेंडाई के बीच में डिफरेंस बताना है। आसान सा क्वेश्चन है, मैं तो इसको कहूंगा इजी है क्योंकि आपका बिल्कुल स्टैटिक पोर्शन से होता है, कोई इसमें ज्यादा कुछ है नहीं।
तो इंट्रोडक्शन में आप कैसे कर सकते हो? इंट्रोडक्शन में आप उसको बता सकते हो। देखिए इंट्रोडक्शन लिखने के दो तरीके हैं, क्योंकि इंडिया स्पेसिफिक बात कर रहा है और डिजास्टर रिस्क की बात कर रहा है, तो आप सीधा सा आप उसको इंट्रोडक्शन बता सकते हो कि इंडिया कितना ज्यादा रिस्क, मतलब इंडिया कितना ज्यादा रिस्क पे है when it comes to disasters, है ना। How prone is India to the disasters, ये आप सिंपल यहाँ पे बता सकते हो। या फिर आप डिजास्टर, डिजास्टर रिस्क रिडक्शन के बारे में भी बता सकते हो, है ना। Being a tropical country and one of the most disaster prone area, India has taken many steps to reduce the risk of disaster. इस तरह से आप इसको शुरुआत यहाँ पे कर सकते हो, ठीक है। या फिर आप इस तरह से भी लिख सकते हो that being the one of the most prone country to the disaster risk, India is a party of many international initiatives like uh, Sendai and the Hyogo framework. आप इस तरह से भी शुरुआत कर सकते हो। तो आपने उसको यहाँ पे दोनों चीजें बता दी, ठीक है। फिर आप आता है बॉडी में, तो बॉडी में डेफिनेटली यहाँ पे क्योंकि उसने अपने सीधे सीधे दो क्वेश्चन पूछे हैं, तो सीधे सीधे आपको दो ही क्वेश्चन बताने हैं। आपको बताना है कि सेंडाई से पहले और सेंडाई के बाद में इंडिया में कौन कौन से मेजर्स लिए गए हैं, दैट्स इट। तो आपको अगर सेंडाई पता है आप आसानी से बता सकते हो। तो सिंपल से इस तरह से आप टेबल बना सकते हो, बिफोर क्या था जी, आफ्टर क्या था, सीधी सी बात है, कोई इसमें ज़्यादा कुछ करना है नहीं। फैक्चुअल बिल्कुल आपका एकदम से फंडामेंटल और स्टैटिक वाला पोर्शन है जो आपके नोट्स में आपने ऑलरेडी लिखा ही होगा, ठीक है। तो अपने नोट्स में से एज इट इज यहाँ पे चिपका सकते हो, ठीक है। कोई इसमें कोई करंट अफेयर का कुछ भी नहीं है और ना ही इसमें कोई ज़्यादा बहुत लंबी चौड़ी चीज़ है। If you know Sendai framework, if you know the steps in with respect to India, it is very very easy to attempt, ठीक है। तो ये आप इस तरह से यहाँ पे कर सकते हो। एक्चुअली 2005 और 2010 के बीच में जो स्टेप लिया गया था, जो, जो डिजास्टर कन्वेंशन हुआ था ह्यूगो में, वो था 2005 से लेके 2015 के बीच में। 2015 के बीच में ह्यूगो के बाद जो है ह्यूगो को रिप्लेस कर दिया गया विद सेंडाई फ्रेमवर्क। तो सेंडाई फ्रेमवर्क अभी चल रहा है 2015 से लेके 2030 के बारे में। सेंडाई फ्रेमवर्क के एक बेसिकली चार प्रिंसिपल होते हैं, ठीक है, जिसमें से जो है, खैर ये बात थोड़ी जैसे ये है आपका understanding the disaster risk, strengthening the governance, investment in the disaster risk reduction, improving the disaster preparedness, इस तरह के चार प्रिंसिपल होते हैं। ह्यूगो के अंदर आपके जो है पांच प्रिंसिपल होते हैं, ठीक है। तो अगर आपको दोनों के बारे में पता है तो आप इजीली दोनों के बीच में डिफरेंस भी यहाँ पे लिख सकते हो, कोई बहुत ज़्यादा इसमें कुछ करने को है नहीं बेसिकली, ठीक है। इंडिया रिलेटेड स्टेप अगर आपको लिखने हैं तो इंडिया ने क्योंकि national policy on the disaster management वो उसको प्रिपेयर किया था as per disaster management act 2005, 2005, ठीक है। तो दो, 2015 के बाद हम लोगों ने इसमें क्या क्या चेंजेस किए हैं वो भी आप यहाँ पे आसानी से पढ़ सकते हो, ठीक है। कुछ इन्वेस्टमेंट का है, स्टेट गवर्नमेंट का रोल है एंड ऑल दैट, वो सारी आप चीज़ें यहाँ पे मेंशन इसीलिए कर सकते हो। तो इसमें कुछ ज़्यादा करने को है नहीं, तो एक्स्ट्रा कुछ इन्फॉर्मेशन मैंने आपके लिए यहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट में डाल दी है, आप इसको अलग से पढ़ सकते हो, ठीक है।
चलिए आगे बोलता है the frequency of the urban floods due to high intensity. अब आप जो है देखिए ऊपर वाले क्वेश्चन में इंट्रोडक्शन कैसे लिखोगे, सीधी सी बात है वे फॉरवर्ड आप यहाँ पे लिखोगे, ठीक है, वे फॉरवर्ड लिखोगे, आप उसको लिख सकते हो कि, अ, India has done a lot, India has done a lot to reduce the risk of the disaster as per Sendai and the Hyogo framework. However, we need to be more proactive and take more steps, especially in those areas which are more prone to the risk of the disasters. ठीक है, just like coastal areas and the Himalayan areas. इस तरह से आप क्वेश्चन यहाँ पे लिख सकते हो अपने कंक्लूजन में। Hello, okay, so let's move to the next question. कहता है the frequency of urban floods, the frequency of urban floods due to high intensity rainfall increasing over the years. इसका मतलब पिछले कह रहा है, सीधा सीधा आपको स्टेटमेंट में कह रहा है कि पिछले कुछ सालों में because of the high rainfall urban flooding वाला जो फिनोमिना है वो ज्यादा फ्रीक्वेंट हो गया है। तो ये भी आपके क्वेश्चन की इंट्रोडक्शन का कॉन्टेक्स्ट हो सकता है। This is the context of the question and it can be easily written in the introduction. ठीक है, अब देखिए अगला क्या कहता है, अगला कहता है discussing the reasons for the urban flooding. अब आपको अर्बन फ्लडिंग के रीजंस को डिस्कस करना है। Along with that highlight the mechanism for the preparedness to reduce the risk of during the such events. तो जब ये इवेंट्स ऐसे हो जाते हैं, जब बारिश आ जाती है, अर्बन फ्लडिंग हो जाती है, जैसे इस समय चेन्नई में चल रहा है, आप कौन-कौन से स्टेप्स यहाँ पे ले सकते हो, ये आपको यहाँ पे बताना है। सिंपल सीधा सा क्वेश्चन है। करंट अफेयर से इसकी इंस्पिरेशन डेफिनेटली ली गई है। जब ये क्वेश्चन पूछा गया था उस साल जो है कश्मीर में बहुत ज्यादा फ्लड आया था, तो that was also an example of urban flooding. इस समय चेन्नई में जो हो रहा है that is also an example of urban flooding. ठीक है, नैनीताल में जो हुआ था that can also be said an example of urban flooding. ठीक है, because of unprecedented rainfall, because of the high intensity rainfall in a shorter period of time, तो क्लाउड बर्स्ट हो जाता है and that leads to these kind of flooding. तो सीधी सी बात है, आप इंट्रोडक्शन में उसको सीधा से ये कॉन्सेप्ट ही बता सकते हो कि व्हाट इज अर्बन फ्लडिंग। ठीक है, आप इसको यहाँ पे आराम से बताइए तो ये आपका यहाँ पे हो जाएगा। अब इसका रीजन भी एक, जैसा कि उसने कॉन्टेक्स्ट में बताया ही हुआ है, जैसा कि उसने कॉन्टेक्स्ट में बताया ही हुआ है that due to varied reasons, due to varied reasons like global uh, global warming और the climate change over a period of time India is experiencing urban flooding frequently, ठीक है, and that led to many problems during the floods and after the floods. इस तरह के का इंट्रोडक्शन छोटी सी बना के यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। या फिर जब ये क्वेश्चन पूछा गया है, इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, वहां पे कोई फ्रीक्वेंट फ्लड आया हो उस समय वहां पे किसी सिटी में, जैसे अभी अगर, अगर 2021 में ये क्वेश्चन आता है तो डेफिनेटली आप चेन्नई फ्लडिंग का एग्जांपल दे सकते हो, ठीक है, तो वो आप मेंशन कर सकते हो इंट्रोडक्शन में। एग्जाम्पल कैसा रहता है कि अगर आप उसको इंट्रोडक्शन में मेंशन करते हो तो एग्जाम्पल फिर आप कंक्लूजन में मत लिखो, कंक्लूजन में आप उसको ओवरऑल सॉल्यूशन बताओ। अगर आप, अ, इंट्रोडक्शन में नहीं लिख रहे हो तो कंक्लूजन में आप, अ, एग्जाम्पल बता सकते हो, उस एग्जाम्पल के साथ तो सॉल्यूशन यहाँ पे बता सकते हो, ठीक है। अब अगला जो पार्ट है वो बिल्कुल सिंपल सा पार्ट है, आपको रीजंस बताने हैं कि रीजन क्या है अर्बन फ्लडिंग के। सीधी सी बात है कि अर्बन फ्लडिंग कब आती है? जब पानी को निकलने का रास्ता नहीं मिलता है। और पानी कहां से निकलता है? ड्रेनेज के थ्रू निकलता है। इसका मतलब वहां पे ड्रेनेज की बहुत समस्या है अर्बन सिटीज में, और वो पानी जो है वो खड़ा रहता है, जो बारिश का पानी है वो निकल ही नहीं पाता है। चार बूंद होती है वो घुटने तक पानी हो जाता है, है ना, तो बड़ी समस्या है भैया। तो ये एक रीजन है। लेकिन आप थोड़ा इससे पहले जाइए, फ्लड से थोड़ा पहले जाइए। आता क्यों है? बिकॉज ऑफ द रेनफॉल, क्योंकि उसने अपने क्वेश्चन में ही बता दिया है कि because of the high intensity rainfall. तो आपके जो प्रायोरिटाइज आपने अपने पॉइंट्स को करना है, आप रेनफॉल को प्रायोरिटाइज कीजिए, फिर आप ड्रेनेज को प्रायोरिटाइज कीजिए, फिर आप दूसरे रीजंस को यहाँ पे प्रायोरिटाइज कर सकते हो, ठीक है। तो पहले तो आप उसको सीधा सीधा बताइए कि भैया जो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से जो पैटर्न है मॉनसून का वो पूरा चेंज हो गया है, इंटेंसिटी चेंज हो गई है, उसका पैटर्न चेंज हो गया इन द सेंस के जो आपका मॉनसून है, now monsoon is delayed, delay हो गया है। इस साल भी मॉनसून लगभग 19 दिन डिले हो गया है ना। और मॉनसून में ये देखा गया है कि over a period of time, uh, since last 15-20 years northern states और southern states they are receiving more rainfall, but central Indian states are not receiving enough rainfall. ये भी पिछला एक पैटर्न कुछ देखा गया है। Coastal areas are receiving much and much rainfall as compare to the interior areas. Himalayan states are receiving more cloud burst, very frequent cloud burst. ठीक है, जितना पहले होता था 15 20 50 साल पहले, उतना उससे ज्यादा होता है। तो ये कुछ पैटर्न है जो ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज का डेफिनेटली एक बहुत बड़ा पार्ट है। लेकिन हम लोग सिर्फ और सिर्फ ग्लोबल वार्मिंग को ही यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल नहीं मान सकते, उसके अलावा भी एक बहुत सारे रीजंस यहाँ पे हैं। तो एक तो आपको ग्लोबल वार्मिंग वाला तो खैर बता ही सकते हो, क्लाइमेट चेंज वाला। अर्बन हीट आइलैंड भी इंपैक्ट करते हैं रेनफॉल के पैटर्न को, Urban heat island, urban heat island का मतलब ये होता है कि जैसे आपके आजकल जो, अ, अ, सिटीज़ हैं, पहली बात तो सिटीज़ का साइज बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है, और सिटीज़ में अगर, अगर आप जाके देखोगे ना तो आजकल ग्रीन कवर बचा ही नहीं है, हर जगह कंक्रीट हो गया है, पेड़ पौधे बचे ही नहीं हैं, जिसकी वजह से सनलाइट जो है वो रिफ्लेक्ट होती है और वह हीट आइलैंड क्रिएट हो जाता है आपका सिटी के ऊपर एज कंपेयर टू विलेजेस। ये ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट भी है आपका अलग से, तो जिसकी वजह से जो पूरा रेनफॉल पैटर्न है वो सिटीज़ में as compare to the rural areas वो काफ़ी चेंज हो जाता है, ठीक है। तो वो यहाँ पे चेंजेस होते हैं। उसके अलावा बात ऐसी है कि जो ड्रेनेज सिस्टम बनाया जाता है ना दोस्तों, वो 15-20 साल, 30 साल, 40 साल पहले बनाया गया था, वो एक अलग कैपेसिटी के लिए बनाया गया था जो उस समय एग्जिस्ट करती थी। लेकिन आज के समय में जितना ज़्यादा रेनफॉल होता है, बारिश होती है, उसके हिसाब से वो एनफ नहीं है और हम उसको अपडेट भी नहीं कर रहे हैं, तो जिसकी वजह से हमारा ड्रेनेज सिस्टम बहुत बुरी हालत में है, ठीक है। और वो चीज़ें भी आप यहाँ पे डेफिनेटली बता सकते हो। तो ड्रेनेज बहुत बहुत पुअर है। उसके अलावा एनक्रोचमेंट की भी प्रॉब्लम है, सड़कों पे लोग आ गए हैं, जो एरियाज पहले खुले रखे जाते थे वाटर को निकलने के लिए, हर जगह लोगों ने कुछ ना कुछ बना दिया है वहाँ पे एनक्रोचमेंट करके, कोई दुकान लगा के बैठा है, कोई घर बना के बैठा है ना, जिसकी वजह से पानी को निकलने का रास्ता मिलता नहीं है। अनप्लान्ड अर्बनाइजेशन, अभी अ, इंडियन एक्सप्रेस में चेन्नई फ्लड को लेकर एक आर्टिकल आया था, उसमें पूरा बताया गया है कि चेन्नई में पर्टिकुलरली कौन-कौन से कारण हैं जिसकी वजह से ये सारी की सारी चीज़ें हो रही हैं ना। जो लेक्स हैं, जो पॉन्ड्स हैं, भैया वो आजकल जो पूरा का पूरा उनको भर दिया गया है। जो पॉन्ड्स थे, जो लेक्स थी, वेटलैंड जो थी हमारी, वहाँ पे बिल्डिंग्स आपने बना दिए हैं, कॉलेज बना दिए हैं, वहाँ पे अम्यूजमेंट पार्क्स बना दिए हैं, होटल बना दिए हैं, तो पानी कहाँ जाएगा? अरे वेटलैंड के अंदर ही तो पानी आता था सिटी वाला, वहाँ पे जाके जमा हो जाता था, स्टॉक हो जाता था, वो बचाता था आपको, है ना। वेटलैंड वाला लेक्स होती थी या कोई पॉन्ड होते थे, वो आपने सबने भर दिए, पानी कहाँ जाएगा? पानी तो सड़कों पे ही घूमेगा ना, तो अर्बन फ्लडिंग तो आना ही आना है, है ना। और जो सॉलिड वेस्ट का जो डिस्पोजल होता है, इंक्लूडिंग जो डोमेस्टिक और कमर्शियल जो वेस्टेज होता है, उसको हम लोग कहीं भी डिस्पोज कर देते हैं। प्लास्टिक व्लास्टिक उसके अंदर खूब सारी होती है, ये प्लास्टिक क्या करती है, ड्रेनेज को ब्लॉक कर देती है, जिसकी वजह से पानी वगैरह सब निकल नहीं पाता। तो इसके तरह के कुछ कुछ छोटे छोटे रीजन जो ऑलरेडी आपको पता है, यही आपको बताने हैं। सिंपल सा क्वेश्चन था यहाँ पे। अब वो बात करता है सोल्यूशन की बात करता है, तो जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हीं का आप सोल्यूशन यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। तो ड्रेनेज सिस्टम है उसको आप मानसून से, क्योंकि ये ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है वो मानसून के दौरान होती है, या फिर विंटर, अभी सदर्न इंडियन स्टेट्स में जैसे आंध्रा, तमिलनाडु वगैरह में वो पोस्ट मानसून, यानी कि जो रिटर्निंग मानसून होती है, जो south east, north east monsoon होती है, उसके दौरान होती है। तो जब आपको पता है कि यहाँ पे इस टाइम में, इस सीजन में ज़्यादा रेनफॉल होता है, तो उससे पहले आप वहाँ के ड्रेनेज सिस्टम को साफ कीजिए, है ना, तो ताकि वो प्रॉब्लम के समय में अपने आप को प्रॉपर तरीके से काम कर पाए। तो वो सारी चीज़ें कर सकते हो। सॉलिड वेस्ट डिस्पोजल आप यहाँ पे कर सकते हो। वेटलैंड्स को दोबारा से रिन्यू कीजिए, प्रिजर्व कीजिए, प्रोटेक्ट कीजिए, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो आपको बफर पीरियड और एक बफर, अ, जो है स्पॉन्ज की तरह काम करता है। वेटलैंड्स जो होती हैं, पानी को सोख लेता है एक्स्ट्रा वाटर को और उसको ग्राउंड वाटर में जाके इन्फिल्ट्रेट कर देता है। That's a very very good job of these wetlands, ठीक है। रेन वाटर हार्वेस्टिंग आप कर सकते हो, वो सारी सारी चीज़ें हो गई ना। और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आपको करने की ज़रूरत है, चाहे वो Disaster Management की जो टीम है, ज़्यादा मेंबर्स की रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि अगर एक बार फ्लड आ गया तो लोगों की हेल्प कौन करेगा, तो जो टीम है, जो मैन पावर है, उसको यहाँ पे इंक्रीज करने की ज़रूरत है। इक्विपमेंट्स हैं, उनके अंदर आप इन्वेस्टमेंट कीजिए, हेलीकॉप्टर हो गया, चाहे नाव जो होती हैं, उन सब चीज़ों के अंदर आप उसको यहाँ पे कीजिए। कम्युनिकेशन नेटवर्क को यहाँ पे इंप्रूव कीजिए। आप लोगों को ट्रेनिंग दे सकते हो एकदम कम्युनिटी लेवल पे जाके कि डिजास्टर के समय में किस तरह से रिस्पॉन्ड करना है, है ना, radio communication and all that, वो सारी सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। तो ये आपका बढ़िया सा सोल्यूशन यहाँ पे आप इजीली लिख सकते हो। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। देखिए Disaster Management में ना सीधे सीधे क्वेश्चन आते हैं, कोई बहुत ज़्यादा एनालिसिस और बहुत ज़्यादा you know scope नहीं होता है सब्जेक्टिविटी का। सीधा क्वेश्चन आता है, सीधा आंसर लिखना रहता है। और मोस्टली क्वेश्चन आप जो Disaster Management में देखोगे ना, वो आपके बिल्कुल स्टैटिक पोर्शन से कवर होते हैं। करंट अफेयर का कुछ बहुत बड़ा स्कोप Disaster Management में एज सच नहीं होता है। इंट्रोडक्शन में, कंक्लूजन में एक आध पॉइंट इधर उधर मेंशन करने के काम आ सकता है, अदरवाइज 80-90% आपका पूरा स्टैटिक पोर्शन जो आपके नोट्स में लिखा होगा वहीं से आएगा और वहीं से आता भी है, ठीक है। तो ये तो ट्रेंड रहा है। तो 10 15 20 नंबर के लिए हम लोग बहुत ज़्यादा यहाँ पे घंटों घंटों डिस्कशन भी नहीं कर सकते Disaster Management में, ठीक है। I hope इन सारे क्वेश्चन से मोस्टली चीज़ें तो आपको पता चली गई होंगी और यही है ही। तो आपके जो नोट्स बनाने हैं आप उसको इसी तरह से नोट्स बनाइए जैसा कि हम लोगों ने ऊपर बात किया था, ठीक है। आपको क्या क्या चीज़ें मेंशन करनी है नोट्स में, ये डिजास्टर तो कम से कम इनके बारे में आपको पढ़ना ही चाहिए, ठीक है। सोर्सेज वगैरह मैंने आपको बता दिया है, एनडीएमए गाइडलाइंस है, योजना एडिशन, सेकंड ईयर से क्राइसिस मैनेजमेंट वाला पोर्शन पढ़ सकते हो, या फिर न्यूज़पेपर से आप कुछ करंट अफेयर के इवेंट्स को यहाँ पे लिख सकते हो। That is all for the day. I hope ठीक ठाक लगा होगा। अगर आपको इसी तरह की और इंटरेस्टिंग और बढ़िया वीडियो, हेल्पफुल वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, ताकि आने वाले समय में आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। बहुत बढ़िया टीम है, बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए और पूरा फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो फ्री में अगर चीज़ें मिल रही हैं तो थोड़ा अच्छे से लो, है ना। You never know कब तक चीज़ें फ्री रहेंगी दुनिया में, कब तक नहीं रहेंगी। तो इतना अच्छा कंटेंट आपको मिल रहा है बढ़िया फ्री ऑफ कॉस्ट, तो हम भी एक्सपेक्ट करते हैं कि आप सपोर्ट करोगे। तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए। आपके जो दोस्त हैं जो प्रेपरेशन करते हैं उनको बताइए चैनल के बारे में, ताकि आप लोग ग्रुप में देखिए फैमिली बड़ी होगी तो हमें भी काम करने में मज़ा आएगा, आपको भी काम करने में मज़ा आएगा। चलिए, that is all for the day. Thank you very much, all the best, जय हिंद।